Hey everyone, welcome to Magnet Brains Banking. This is Shantanu, your reasoning mentor. मैं आपके सामने आ चुका हूं आज का सेशन एक बहुत ही धमाकेदार सेशन लेके, और इस सेशन की खास बात यह होने वाली है क्योंकि इस सेशन के अंदर मैं आपको पढ़ाने जा रहा हूं Seating Arrangement का पार्ट फोर। भाई पार्ट फोर है, थोड़ा टफ होगा, थोड़ा परेशान करने वाला सेशन होगा। देखेंगे आप कि Seating Arrangement के मैंने चार पार्ट में सेशंस पूरे आपको दिए हैं और ये चार पार्ट में क्वेश्चन का लेवल थोड़ा सा ईजी था, फिर मॉडरेट था, फिर थोड़ा सा आज हाई लेवल के क्वेश्चंस मिलने वाले हैं। तो आज की क्लास बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली, तो सेशन को पूरा जरूर देखिएगा। और उसके पहले आपको बता दूं मैं कि अगर आपने इसके पहले के सेशंस मिस कर दिए हैं तो ज़रूर जाके उनको देखिए, क्योंकि आपका सिलेक्शन ही हमारा ध्येय है, हमारी मजबूती है, हमारा मोटिवेशन है। तो चलो भाई शुरू करते हैं। और चैनल को प्लीज सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन प्रेस कर लेना, क्योंकि ये जो चीज़ हम आपको दे रहे हैं ये बिल्कुल फ्री है, क्वालिटी कंटेंट के साथ है और बड़ी मेहनत लगती है आपके लिए। इतनी मेहनत करने के लिए भाई तो थोड़ा सा आप इस पर फोकस होकर हमें इस चीज़ का बिल्कुल सपोर्ट करिएगा, ठीक है ना। चलिए शुरू करूं, उसके पहले मैं बता दूं आपको कि हर बार मैं अपने सेशन में बताता हूं ये चीज़, क्या बताता हूं भाई कि आपके सामने जो हम लोग सिलेबस ओवरव्यू की बात करें तो हम लोगों ने देखो ये टॉपिक पूरा कवर कर दिया, ये कर दिया, ये कर दिया, ये कर दिया, ये भी कवर हो गया, Seating Arrangement आज कवर हो जाएगा। तो अगर आप ये सेशंस मिस कर गए हैं SBI PO के लिए तो आपको करना कुछ नहीं है, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जाइए वहां से सारे सेशंस को आप प्रॉपर अच्छे से एक्सेस करिए और बढ़िया तरीके से देखिए और उनको लाइक और शेयर जरूर करिए, ठीक है ना। और उसके पहले एक और अच्छी न्यूज़ जो कि मैं अपने हर सेशन में आपके लिए लेके आ रहा हूं कि भाई हमारे मैग्नेट ब्रेन्स आपके लिए किस तरीके से सोच रही है, आपके लिए किस तरीके से करने की कोशिश कर रही है। हम आपके सामने देखिए यहाँ पे मैथ्स, Reasoning और कह सकते हैं बैंकिंग की स्पेशली स्पेशली बुक्स आपके सामने ला चुके हैं। तो आपको अगर इस बुक के बारे में बहुत अच्छे से जानना है तो क्या करना पड़ेगा उसको बताऊं। उसके पहले मैं आपको बता दूं कि इस किताब के अंदर आपको डेडिकेटेड बैंकिंग और इंश्योरेंस एग्जाम को टारगेट करते हुए सेशंस आपको दिए गए हैं, क्वेश्चंस दिए गए हैं, टॉपिक्स दिए गए हैं। तो इस टॉपिक, इस किताब को बहुत अच्छे से आपको पढ़ना है। भाई इसके अंदर आपको क्या क्या मिलेगा, सबसे पहले तो आपको बता दूं कि इस किताब के अंदर आपको टॉपिक वाइज डिटेल अप्रोच और एनालिसिस यहाँ पे मिलने वाली है, कंसेप्ट आपको मिलने वाला है। साथ ही साथ आपको कह सकते हैं कि तीन लेवल में क्वेश्चंस मिलेंगे, मतलब इजी, मॉडरेट और हाई। मतलब आपको हर एक टॉपिक को तीन लेवल पे यहाँ पे कैटेगराइज किया गया, जिसका बेनिफिट आपको मिलेगा कि आपके प्री और मेंस दोनों के लिए आप बिल्कुल क्या हो जाएंगे, तैयार हो जाएंगे। और सिर्फ तैयार ही नहीं होंगे, आप बिल्कुल सिलेक्शन के लिए रेडी हो जाएंगे। साथ ही साथ अगर बात करें कि Prelims और मेंस इन दोनों एग्जाम्स के लिए बहुत ज़्यादा यूजफुल होगा, भाई ध्यान रखना, Prelims और मेंस दोनों के लिए बहुत ज़्यादा यूजफुल होगा। और साथ ही साथ आपके 2000 प्लस क्वेश्चंस की यहाँ पे पूरी पूरी एक बैंक मिलने वाली है, क्वेश्चन बैंक जिसको कहते हैं, और सोल्यूशन उसको आपको मिलेंगे प्रॉपर। तो ये सब कुछ आपको बिल्कुल तगड़े तरीके से हम दे रहे हैं। और सबसे इंपॉर्टेंटली अगर कहा जाए तो प्रीवियस ईयर पेपर्स भी आपको यहाँ पे मिलने वाले हैं। तो एक किताब के अंदर आप क्या चाहते हैं वो सब कुछ आपको यहाँ मिलने वाला है। हमारे जो लेक्चर्स होते हैं डेडिकेटेड, हमारा जो कंटेंट होता है हम इसी किताब से उठाते हैं। तो अगर आपको लगता है कि इस किताब को पढ़ना है, इस किताब को और जानना है, तो जाइए डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ एक फॉर्म आएगा, उसको फिल करिए। हमारी टीम बिल्कुल रेडी बैठी है आपसे कॉन्टैक्ट करने के लिए। चलिए शुरू करते हैं आज का सेशन। भाई पहला क्वेश्चन आपके सामने देखिए आ चुका है, एक छोटा सा क्वेश्चन है और बहुत ही सिंपल है, 2018 में पूछा गया क्वेश्चन है। तो देखेंगे जरा इस क्वेश्चन को बनाने की कोशिश करेंगे कि टोटल 12 लोग हैं जो कि दो पैरेलल लाइन में बैठे हैं। भाई इंग्लिश में देख लो अच्छे से पहले, अच्छे से देख लो, इसकी फोटो खींच लो, उसके बाद मैं आपको हिंदी में दिखाने वाला हूं। और याद रखना ये जो चीज़ आपके सामने मैं लेके आ रहा हूं ये बहुत डिलीशियस, बहुत शानदार है, मज़ा आएगा इसको खाने में, मज़ा आएगा इसको करने में। तो बिल्कुल एकदम फेवरेट डिश की तरह आप इसको खाना है हमको, है ना। लो आ जाओ हिंदी में देख लो एक बार, एक बार इस क्वेश्चन को हिंदी में देख लो। अब मैं आपके सामने यहाँ टाइमर लगा दे रहा हूँ, ठीक है, क्योंकि मुझे लगता है कि इस क्वेश्चन को आप टाइमर से करें तो ज़्यादा मजा आएगा। दो minute is more than sufficient for this question. एक मिनट पचास सेकेंड बहुत ज़्यादा है इस क्वेश्चन को करने के लिए, उससे ज़्यादा टाइम आपको नहीं लगना चाहिए। टाइम स्टार्ट हो चुका है भाई, तो जल्दी से जाइए इस सेशन को करना शुरू करिए, क्वेश्चन को करना शुरू करिए आप लोग। कम ऑन, आप कर सकते हैं और आपको करना पड़ेगा। मैं साइड हो जा रहा हूं थोड़ा सा ताकि आपको क्वेश्चन पूरा दिखे और सिर्फ दिखे ना, आप उसको बहुत अच्छे से कर पाएं। टाइम के साथ साथ आपकी पेन की रफ्तार भी तेज होनी चाहिए भाई, पेन की रफ्तार भी तेज होनी चाहिए अगर आपको लगता है कि आपको आगे जाना है तो। एक मिनट दस सेकंड का टाइम बचा हुआ है भाई, अच्छे से पढ़िए इसको, कोशिश कीजिए कि आपसे क्वेश्चन बने। कम ऑन, बीस सेकंड की लड़ाई और लड़नी है आपको। चलिए दस सेकंड, अब ये लास्ट काउंटडाउन स्टार्ट हो चुका है भाई। चलिए टाइम अप हो गया भाई। अब इस क्वेश्चन को करेंगे सॉल्व, ठीक है। मैं एक पेज ले लेता हूं यहाँ पे और उस पेज से हम इस क्वेश्चन को बनाने की कोशिश करते हैं। क्वेश्चन ने क्या बोला है यहाँ पर, क्वेश्चन ने आपसे क्या बोला है कि टोटल कितने लोग हैं, बारह लोग हैं, दो पैरेलल लाइन में बैठे हुए हैं, ठीक है भाई। तो आप ऐसे बना दें इसको, दो पैरेलल लाइन पे बारह लोगों को, एक दो तीन चार पाँच और छः, same as one two three four five and six, ठीक है। यहाँ देखा जाए तो ऐसे ही कर दें इसको, एक दो तीन चार पाँच छः, एक दो तीन चार पाँच छः, ठीक है, ये आपका बन गया, ठीक है। अब इसमें एक अच्छी बात ये देखिए ज़रा सा, कि ये लोग कहाँ देख रहे हैं, नीचे की तरफ, ठीक है। ये लोग जो हैं वो नीचे की तरफ देख रहे हैं, ये लोग जो हैं ये नीचे की तरफ देख रहे हैं, है ना। तो बस जैसे आमने सामने इनको बोला क्या दिखा दो भाई, आपको ऐसे वाले क्वेश्चन में राइट लेफ्ट तो पता होगा, नीचे वाले का राइट आपका राइट, ऊपर वाले का राइट आपका लेफ्ट हो जाएगा, मतलब यहाँ पे ये लेफ्ट हो जाएगा, ठीक है ना। चलो शुरू करते हैं, क्वेश्चन को बनाना शुरू करते हैं, और सिर्फ बनाना नहीं, सही तरीके से बनाना, ठीक है। जरा पढ़ते हैं फर्स्ट लाइन क्या थी। अच्छा एक चीज़ और देखो यहाँ पे, एक चीज़ और देखो यहाँ पे कि आपको बोला गया है कि पंक्ति वन में ये लोग बैठे हैं भाई, और इन सभी का फेस जो है वो साउथ है, तो P Q R S T और वी, ठीक है, यानी यहाँ पर P Q R S T और वी ये लोग हो गए, और इनका फेस कहाँ पे है बेटा, साउथ में, नीचे की तरफ है, ठीक है, नो डाउट। आगे देखिए जरा सा, सबसे पहले S is third to the right of Q। जरा सोचो S जो है वो Q के राइट थर्ड पे, ध्यान रखना ऊपर बैठेगा, तो Q को अगर यहाँ रखें तो वन टू थ्री S यहाँ हो सकता है, Q को यहाँ रखें वन टू थ्री यहाँ हो सकता है, Q को यहाँ रखें तो इधर हो सकता है, बहुत सारी जगह है, ठीक है, छोड़ दो। आगे देखो कुछ और बोला गया है, the one who is faces Q sit second to the right of E, ठीक है। तो एक काम करेंगे, एक लाइन छोड़ दी मैंने कि S और Q में से कोई एक है ना वो एंड पे बैठेगा, तो एक काम कर लें कि अब दो केस हैं इस पे अप्लाई कर लेते हैं कि Q के लेफ्ट थर्ड पे S बैठेगा, तो इसमें Q को यहाँ कर दो, वन टू थ्री, यहाँ कौन आएगा, S आएगा, और दूसरे वाले केस में यहाँ को S कर देते हैं, तो Q यहाँ कर दिया, Q के लेफ्ट वन टू थ्री पे कौन आ गया, S आ गया। समझ में आई बात, क्वेश्चन को कैसे अप्रोच करना है, ठीक है। S और Q में से कोई एक बैठेगा, है ना। आगे देखो, the one who faces Q second to the right of E, मतलब जो Q की तरफ देख रहा है ना वो E के राइट सेकंड पे, तो E के राइट सेकंड पे वो बंदा है जो Q को देख रहा है। सिमिलरली E के राइट सेकंड पे वो बंदा है जो किसको देख रहा है भाई, Q को देख रहा है। Got it. आगे देखो नेक्स्ट, आगे बोला गया कि दो लोग बैठेंगे किसके बीच में, B और F के बीच में, है ना। जरा सोचो B और F के बीच में दो लोग हैं तो, तो नीचे बैठने वाले हैं। मुझे अभी डाउट है इनमें, तो अलग से लिख लें कि B और F के बीच में कितने लोग हैं बेटा, सिर्फ दो लोग हैं। Got it. आगे आ जाओ, आगे आ जाओ, नेक्स्ट लाइन पढ़ते हैं इसकी। बी और एफ के बीच में दो हैं। अच्छा, बी और एफ जो है किसी भी एंड पे नहीं बैठेंगे, तो इसका मतलब हमारे लिए थोड़ा सा आसान चीज होगी। तो अगर मान लो बी को यहाँ रखता हूँ बेटा, तो एक और दो छोड़ के यहाँ एफ आ जाएगा। ऐसा भी हो सकता है कि यहाँ बी हो और यहाँ कौन आ जाएगा, एफ आ जाएगा। तो बी और एफ की जगह ये हो गई। सिमिलरली यहाँ देखो, अब बी को रखेंगे तो एक और दो छोड़ के एफ नहीं आ सकता, और बी यहाँ रख नहीं सकते, तो मतलब एक बात तो तय होगी, बी यहाँ रखे तो एक और दो छोड़ के एफ नहीं आ सकता, मतलब ये वाला केस गलत है। और अगर ये वाला केस गलत है बेटा तो नो डाउट फिर इसको हटा दो, ये वाला केस हटा दो, ये केस हमारा बिल्कुल बढ़िया चल रहा है। आगे बढ़ जाते हैं। आगे देखो यहाँ पे क्या था कि the immediate neighbour of B facing person who sit third left of P, ठीक है। बी का जो पड़ोसी है वो पी के लेफ्ट थर्ड वाले को देखता है। जरा सोचो, अब बी का जो पड़ोसी है पी के लेफ्ट थर्ड, तो कॉमन सेंस लगाना, ऊपर वाले का लेफ्ट हैंड यहां होगा इस साइड, ठीक है। तो जो बी का पड़ोसी है वो पी के लेफ्ट थर्ड पे है, ठीक है, तो एक बात बताओ, अगर बी का पड़ोसी ये देखो मैं यहाँ आ जाए यहाँ आ जाए तो पी के लेफ्ट थर्ड पे हो सकता है क्या? देखो ध्यान से, बी का जो पड़ोसी है उस बंदे को देखता है। क्वेश्चन को समझना जरा, पढ़ दो एक बार क्या लिखा था कि the immediate neighbour of B, B का जो पड़ोसी है वो उस व्यक्ति को देखता है जो पी के बाएं तीसरे स्थान पे। जरा सोचो, अगर बी का पड़ोसी ये हो गया तो ये बंदा, ये बंदा उसको देख रहा है जो पी के लेफ्ट थर्ड, तो पी तो इधर कहीं होगा नहीं भाई, तो यानी ये एक बात तय होगी कि बी के यहाँ आने के चांसेस जो हैं वो नहीं होंगे। बी यहाँ नहीं आएगा बेटा, बी आएगा इस साइड में, यहाँ बी आएगा और यहाँ पे एफ आ जाएगा। तो बी का जो नेबर है ना वो पी के लेफ्ट थर्ड पे, तो देखो बी के दो पड़ोसी हैं, एक ये वाला, वो किसको देखेगा, क्यू को, तो क्यू क्या पी के लेफ्ट थर्ड पे आएगा? नहीं, क्योंकि पी यहाँ रखेंगे तभी तो वन टू थ्री पे आ पाएगा। तो इसका मतलब बी का ये जो ई वाला पड़ोसी है ना, ई जिसको देखता है वो पी, ये देखो पी यहाँ गया, पी के लेफ्ट वन टू थ्री, भाई ऊपर वाले का लेफ्ट इस साइड होगा, तो पी के लेफ्ट थर्ड पे ये हो जाएगा। बात समझ में आ गई, डन। आगे देखो नेक्स्ट इसमें क्या है, आर और टी जो है ना, आर और टी जो है वो इमीडिएट नेबर है किसके, सी के। जरा सोचो एक second, R and T are immediate neighbours, यहाँ पे बस इतना बोला गया था कि आर और टी को पड़ोसी बिठाना है, आर और टी, तो नो डाउट बेटा आर और टी यही आएंगे। फिर ये देखो अगर ये आर करूंगा तो यहाँ टी आ सकता है, यहाँ आर करूँ तो यहाँ टी आ सकता है, ठीक है, नो डाउट ये क्लियर होगा। आगे देखो सी जो है ना वो सेकंड लेफ्ट है किसके, ए के। सी बेटा ए के लेफ्ट सेकंड पे, तो इसका मतलब ए यहाँ होगा तो ए के लेफ्ट सेकंड पे यहाँ सी आ गया, तो ए बी सी ये हो जाएगा कौन, डी। तो नीचे वाला डेटा तो बन गया भाई साहब। आगे देखो T does not faces immediate neighbour of D, जो टी का चेहरा है वो डी के पड़ोसी की तरफ नहीं है, इसका मतलब डी का पड़ोसी ये है तो उसकी तरफ टी नहीं आएगा, तो यहाँ पे टी नहीं आएगा, आर आ जाएगा, ये हो जाएगा आर और ये हो जाएगा कौन, टी। तो इस तरह से आप पाओगे कि ये क्वेश्चन आपका क्या हो गया, सॉल्व हो गया, ठीक है ना, वेल डन। अब आपके पास सॉल्यूशन मिल चुका है तो बस जरा क्वेश्चन सॉल्व कर लो इसके जल्दी से, क्वेश्चन सॉल्व करना आसान हो जाएगा। बताओ अभी अंतिम एंड पे बैठा है, ठीक है, निम्नलिखित में कौन पंक्तियों के एंड पे बैठा है, यहाँ पे देखो जरा, तो पंक्तियों के एंड पे बैठने में कौन है, पी सी क्यू और डी। देखो जरा पी सी क्यू और डी, पी सी क्यू और डी, पी सी क्यू और डी। एक्चुअली क्वेश्चन क्या था, Who among the following sit at the extreme end of the rows, इनमें से कौन है जो पंक्ति के एंड पे बैठा है, ठीक है। तो यहाँ पे एंड पे बैठने वालों में कौन कौन है, जरा एक बार फिर से देखो, Q D P C, P D भी कह सकते हैं इसको, पी डी भी कह सकते हैं, ये देखो, ठीक है। पी डी जो है यहाँ पे ये है, यहाँ पे ये लाइन नहीं है बेटा, है ना, इस लाइन को आप मत करना कंसीडर, ये लाइन नहीं है, सिर्फ ऊपर की लाइन है, ठीक है ना। चलो नेक्स्ट आगे देखो, एस की तरफ कौन देखता है भाई, क्वेश्चन में आपसे पूछा गया कि एस की तरफ कौन देख रहा है, तो आप कहोगे सर एस की तरफ देखने वाला कौन है, ए। यहाँ पे देखो यहाँ यू आ जाएगा सर, या वी आ जाएगा, ये वी है, वी। एस की तरफ कौन देख रहा है बेटा, तो ए देख रहा, ठीक है। एस की तरफ कौन देखता है, तो आंसर आएगा इसका A. A is the man who faces exactly A, ठीक है। आगे देखो वी और आर के बीच में कितने बंदे बैठे हैं भाई, वी और आर के बीच में आप पाओगे तो वी यहाँ पे है, आर यहाँ पे, कितने लोग हैं इसमें, दो लोग हैं, ठीक है, परफेक्टली फाइन। तो आंसर आएगा इसका कितना, दो लोग हैं, आंसर आएगा टू। नेक्स्ट, अगर पी का रिलेशन ए से किसी प्रकार है, एस का रिलेशन उसी तरह से बी से है, तो टी का कैसे होगा। पी का रिलेशन ए से देखो कैसे है, पहले चेक करो पी का रिलेशन ए से कैसे है, तो आप पाओगे डायगोनल में थर्ड, ठीक है, डायगोनल में थर्ड है इसमें, है ना। आगे देखो जरा सा, पी का ए से तो डायगोनल थर्ड दिख रहा, एस का बी से है तो टी का, एस का बी से है, एस का देखो सेम ऐसे ही बी से है, तो टी का पूछेगा तो किससे होगा बेटा, डी से हो जाएगा। आंसर आएगा इसका क्या, डायगोनल ऑपोजिट में जा रहे हैं बेटा, आंसर आएगा इसका क्या, डी, डी, ठीक है। ये पांच क्वेश्चन का आंसर निकालना बहुत आसान हो जाएगा जब आपकी पजल बन के आ जाएगी। टी के रिस्पेक्ट में कौन सी बात सही है बेटा, टी के रिस्पेक्ट में कौन सी बात सही है कि टी के रिस्पेक्ट में कौन सी बात सही है, जरा देखो। टी का चेहरा एफ की तरफ नहीं है, है ना। आगे देखो पहला दूसरा हो गया यहाँ पे। वी जो है वो इमीडिएट नेबर है टी का, तो टी के पड़ोसी में वी है क्या, तो आप कहोगे सर टी का पड़ोसी वी नहीं है, क्योंकि टी का पड़ोसी कौन है, एस है, तो ऊपर के दो गलत हो गए। नीचे देखो F faces the one who is second right of T, F उस बंदे को देख रहा है जो टी के राइट सेकंड पे, टी के राइट सेकंड पे जो बंदा है एफ उसको देख रहा है क्या, बिल्कुल। देखो टी का राइट इधर ही आएगा बेटा, तो टी के राइट सेकंड पे कौन आएगा, वी, और वी को कौन देख रहा है, एफ, तो आंसर क्या आएगा इसका, थर्ड वाला, ठीक है, थर्ड वाला आ जाएगा सी, ठीक है। चलो आगे देखेंगे इस क्वेश्चन में। तो आपके सामने जब क्वेश्चन आएंगे तो अप्रोच उनकी ऐसे रखोगे। लो अगला क्वेश्चन आपके सामने आ चुका, ध्यान से देखो। और इस क्वेश्चन के लिए भी मैं आपको टाइमर लगा के दे रहा हूँ बेटा, टाइमर आपको वही मिलेगा मैक्स टू मैक्स दो मिनट, ठीक है, मैक्स टू मैक्स एक मिनट और पचास सेकेंड, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि दो मिनट भी नहीं दे सकता मैं आपको। ये क्वेश्चन जो है वो दो मिनट वाले भी नहीं है भाई, है ना। तो इस क्वेश्चन का मैं कहीं पे इसको यहाँ रखता हूँ, ट्राई करता हूँ, ठीक है। ये लीजिए टाइम स्टार्ट हो गया। फेसिंग टूवर्ड्स यहाँ पे नॉर्थ है, सबका मुंह उत्तर की तरफ है, वो छिपा हुआ है इसमें दिख रहा, सभी लोग उत्तर में देख रहे हैं। जल्दी से बना दो भाई ये क्वेश्चन को, ट्राई करो सॉल्व करने का, जल्दी से ट्राई करो इस क्वेश्चन को सॉल्व करने का, क्योंकि आगे अभी क्वेश्चन बहुत अच्छे लेके आने वाला हूं मैं, मजा आ जाएगा क्वेश्चन देख के। ट्राई कीजिए, ट्राई कीजिए, ट्राई कीजिए। एक मिनट तेरह सेकेंड भाई, जल्दी से सॉल्व करना है आपको क्वेश्चन को, जल्दी से, जितना जल्दी सॉल्व कर सकते हैं उतना जल्दी सॉल्व करिए।
49 सेकेंड्स बचे हैं आपके पास। प्रीवियस ईयर पूछे गए क्वेश्चंस में से एक है बेटा ये, है ना, 2018 की बात कर रहा है ये। सर्टेन नंबर ऑफ पर्सन, एक डायग्राम से नहीं बनता, दो डायग्राम लगेगा इसमें, और ये दोनों डायग्राम जो है आपका बहुत ही स्मूथली सॉल्व हो जाएगा। यहाँ पे ट्राई कीजिए जरा। सभी लोग जो है वो कहाँ देख रहे हैं, नॉर्थ में, लाइन छुपी हुई है वही वाली। चलिए भाई ऑलमोस्ट टाइम अप होने वाला है, चलिए डन। अब देखिए इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करेंगे, इसके लिए भी एक पेज ले लेते हैं हम लोग। यहाँ पे यहाँ पे क्वेश्चन की फर्स्ट लाइन पढ़ते हैं, ठीक है। अब क्या बोला गया, सभी का चेहरा ऊपर की तरफ है, ठीक है। आगे देखो शुरुआत हो रही, G is second to the from extreme end. बेटा जी जो है ना किसी भी एंड से दूसरे पर है। जरा सोचो, मान लो यहां से एक और ये दो, जी ऐसा भी हो सकता है, और एक और दो, जी किसी भी एंड से दूसरे पर हो सकता है। मैंने बना दिया इसको, ठीक है। नेक्स्ट पढ़ लें अगर से यहाँ पे, ठीक है, only three person between G and E. बेटा जी और ई के बीच में कितने लोग होंगे, तीन, तो एक दो तीन छोड़ के ई यहाँ आ गया, एक दो तीन छोड़ के ई यहाँ आ गया। जी और ई के बीच में कितने लोग हो गए, तीन। आगे देखो B is fifth to the left of R, ठीक है, बी जो है fifth to the left of R, R के लेफ्ट में फिफ्थ पे बी होगा, आर के लेफ्ट में वन टू थ्री फोर और फिफ्थ में कौन होगा, बी हो जाएगा। ऐसे लिख लिया मैंने, अभी बी का मुझे नहीं पता। आगे देखो यहाँ पे, ठीक है, six person between R and E, ठीक है, आर और ई के बीच में छह लोग होंगे, तो इधर तो जगह ही नहीं है, एक दो तीन चार पांच है, तो एक दो तीन चार पांच और छह, ठीक है। और जैसे ये आया आपको पता होगा आर के एक दो तीन चार पांच पे बी होगा, तो एक दो तीन चार पांच में यहाँ कौन आएगा, बी, ठीक है, ठीक है भाई। आर और ई के बीच में छह लोग होने चाहिए, तो यहां देखो एक दो तीन चार पांच और छह, ठीक है, ये देखोगे आप पाओगे ये आर हो गया, आर और ई के बीच में एक दो तीन चार पांच छह हो गया। और उसके बाद बेटा बोला गया कि आर के लेफ्ट में बी जो है वो एक दो तीन चार पाँच पे, एक दो तीन चार पाँच, तो एक दो तीन चार और पाँच पे कौन आएगा, बी आ जाएगा आर के लेफ्ट में, ठीक है ना। चलो एक दो तीन चार पाँच, ठीक है, दो केस हैं, दोनों बनते जा रहा है भाई, ध्यान से देखो। आगे देखो यहाँ पे क्या बोला गया, A who is third to the left of E, A जो है ना ई के लेफ्ट में थर्ड पे, तो एक दो तीन, यहाँ पे ई के लेफ्ट में थर्ड पे कौन आएगा, ए आ जाएगा। वन टू थ्री, यहाँ कौन आ जाएगा, ए आ जाएगा। ई के लेफ्ट थर्ड में कौन आ जाएगा, ए आ जाएगा, ठीक है ना। आगे देखो ए जो है वो ई के लेफ्ट थर्ड पे है एंड एडजेसेंट टू जी, और यही जो है ना जी के क्या है, पड़ोसी। एंड मतलब ये कॉमा का मतलब बेटा फर्स्ट पर्सन होगा, यानी किसकी बात हो रही है, ए की, कि जो ए है ना वो जी का पड़ोसी होना चाहिए भाई साहब। ए जो है वो जी का पड़ोसी होना चाहिए, यहाँ पे बिल्कुल सटीक है, यहाँ पे दूर दूर तक रिश्ता नहीं, तो इसका मतलब ये नीचे वाला केस जो है बिल्कुल गलत है, ऊपर वाला केस बिल्कुल सटीक सही जा रहा है आपका। नेक्स्ट आगे देखो, दो लोग बैठे हैं किसके बीच में बेटा, एफ और आर के बीच में बैठेंगे। एफ और आर के बीच में दो लोग बैठेंगे, तो अगर आर यहाँ है तो एक और दो छोड़ के एफ यहाँ भी आ सकता है, एक और दो छोड़ के एफ इधर भी आ सकता है, ठीक है। तो इसको छोड़ देते हैं, आगे पढ़ते हैं जरा सा। आगे बोला गया और आर जो है ना, R who is not at extreme end, R किसी एंड पे नहीं है, तो इसका मतलब ये हो जाएगा कि ये जो एफ की जो बात बोली गई है ना, इस एफ की बात को एक और दो छोड़ के यहाँ पे किसको करेंगे, एफ को कर देंगे, ठीक है। यहाँ पे ये एफ आ जाएगा आपका, ठीक है ना। आर और एफ के बीच में कितने लोग आ गए बेटा, दो। आर को एंड पे बिठाना नहीं है तो आर को वहां रखना पड़ेगा। नेक्स्ट आ जाओ जरा सा, number of person to the right of F, F के राइट में जितने लोग हैं उतने ही लोग जी, उतने ही लोग किसके बीच में बेटा हैं, जी और ए के। एफ के राइट में भी कितने लोग हैं, जीरो, तो जी और ए के बीच में भी कितने लोग होंगे, जीरो। बिल्कुल बन गया क्वेश्चन, और आप पाओगे कि क्वेश्चन की लाइन यहाँ पे फिनिश हो गया। पहला क्वेश्चन देखो क्या था इसमें कि कितने लोग हैं, how many person sit to the left of B, B के लेफ्ट में कितने लोग बैठे हैं भाई, how many person sit to the left of B, B, B के लेफ्ट में गिनो one two three four five six seven, तो आंसर क्या आएगा बेटा इसका, इसका जो आंसर आएगा वो आएगा सेवन, सात आ जाएगा बेटा। नेक्स्ट आगे पकड़ो, इसमें क्या था, क्वेश्चन नंबर सेवन पे आ जाओ। ए और बी के बीच में कितने बंदे बैठे हैं भाई, ए और बी के बीच में कितने लोग बैठे हैं, तो आप पाओगे सर ए और बी के बीच में one two three four, four लोग बैठे हैं भाई। आंसर आ जाएगा इसका फोर परसेंट। ए और बी के बीच में चार लोग बैठे हैं, ठीक है, चार लोग बैठे हुए हैं। नेक्स्ट, कितने व्यक्तियों की जानकारी इसमें नहीं दी जा सकती, information about how many person is not given. यहां पर क्वेश्चन क्या था कि how information about how many person is not given, ये लाइन जो है ना बोला गया है कितने लोगों की जानकारी नहीं दी जा सकती, तो ये तो बिल्कुल सेंसलेस बात होगी ना, सबकी तो इंफॉर्मेशन दी गई है। यहां पर हमको बताया गया है कि पूरी इंफॉर्मेशन क्लियर है, तो ये जो क्वेश्चन पूछा गया है इस क्वेश्चन का आंसर देना थोड़ा सा अपने आप में मुश्किल है, ठीक है। कितने व्यक्तियों की जानकारी नहीं दी जाती है, ठीक है, तो यहाँ पर इस क्वेश्चन में सी एंड डी का आंसर आएगा। ये क्वेश्चन ही अपने आप में डाउट क्रिएट करके जा रहा है, ठीक है ना। आगे देखो, find the odd one out, इनमें से ऑड वन आउट चुनो बेटा, R E A G F, तो आप पाओगे, आप पाओगे कि एफ जो है वो एंड पे बैठेगा, है ना, बाकी सारे बीच में है। R E A G F में देखो, ये देखो सभी के सभी अंदर हैं, एफ जो है हमारा कहाँ पे, एंड पे। तो ऑड वन आउट में क्या जाएगा आंसर इसका, एफ। ऑड वन आउट का मतलब बच्चों होता है कि जो चीज बाकियों से अलग हो, तो एफ इसका आंसर आ जाएगा, ठीक है। चलिए आगे देखिए इसमें क्या था, बी के रिस्पेक्ट में ई की पोजीशन क्या होगी, जरा ध्यान से देखना, बी के रिस्पेक्ट में ई की पोजीशन क्या होगी, तो ई की पोजीशन बी के रिस्पेक्ट में क्या होगी, एक और दो, लेफ्ट में कहां पे सेकंड हो जाएगा, लेफ्ट में सेकंड हो जाएगा, आंसर आएगा second to the left, second to the left. Clear हो गया। चलिए, तो उम्मीद है आपको ये समझ में आया होगा क्वेश्चन। और अब शुरू होती है असली लड़ाई, क्वेश्चन की असली कहानी जो है वो अब शुरू हो रही है। तो भाई बड़ा सा क्वेश्चन आपके सामने देख लीजिए, और इस बड़े से क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए आपको टाइम तो मैं दूंगा यहाँ पे, ठीक है, लेकिन कोशिश ये करना है ना कि इस क्वेश्चन को आपको बना के दिखाना है, ठीक है। तो आप एक काम करिए, इस क्वेश्चन के लिए मुझसे टाइम ले लीजिए, एक बार इसका हिंदी वर्जन मैं आपको दिखा दूं, उसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, या इसका इंग्लिश वर्जन आप देख लीजिए, पहले इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, उसके बाद मैं आपको इसका हिंदी वर्जन दिखाता हूं, आपको मैं इसका हिंदी वर्जन दिखाता हूं भाई, जल्दी करिए, ठीक है। चलिए इसका हिंदी वर्जन, अच्छा क्वेश्चन है, बड़ा क्वेश्चन है, टाइम टेकिंग क्वेश्चन है, लाइन बाय लाइन क्वेश्चन को पढ़ना है और उसके बाद इस क्वेश्चन को सॉल्व करना है, ठीक है। ये देखिए, आपको इसको सॉल्व करने के लिए मैं थ्री मिनट्स का टाइम दे रहा हूं, ठीक है, तीन मिनट का। मुझे लगता है कि सफिशिएंट है इसको तीन मिनट में करने में। आपकी स्पीड के ऊपर सब खेल होगा यहाँ पे डिपेंड, ठीक है ना। ये टाइम स्टार्ट होता है आपका, यहाँ पे मैं लगा दे रहा हूं इसको, ठीक है। ये देखिए टाइम स्टार्ट हो गया, जल्दी से देखिए और उसको देखिए ही मत, सिर्फ बनाने की कोशिश करिए। कम ऑन, आप कर सकते हैं। कोशिश करिए क्वेश्चन को सोचने की, कोशिश करिए क्वेश्चन को करने की।
तीन मिनट आपके पास हैं, इस तीन मिनट में आप क्वेश्चन को जितना जल्दी हो सके सॉल्व करेंगे, ठीक है। मात्र डेढ़ मिनट का टाइमर आपके पास बचा हुआ है, तो ट्राई कीजिए इसको। काफी बड़ा क्वेश्चन है, काफी टाइम टेकिंग क्वेश्चन है और टाइमर आपका चल रहा है। एक मिनट सत्रह सेकेंड बचे हुए हैं। चलिए ऑलमोस्ट ये क्वेश्चन आपका डन होने की कगार पे आ चुका है। फिर मैं आपको इसको प्रॉपर सॉल्व करके दिखाऊंगा और देखते हैं कि इसमें क्या है ऐसा जो आपको परेशान कर रहा। कम ऑन, पच्चीस सेकेंड और बचे भाई, पैंतीस सेकेंड सॉरी। अटेम्प्ट करना है इसको, आपको सॉल्व करना तो ठीक है, अटेम्प्ट तो करिए जो भी है, हो सकता है पाँच तीन मिनट से ज़्यादा टाइम लग जाए, लेकिन कोई दिक्कत नहीं, आप अटेम्प्ट करते रहिए, वीडियो को पॉज करके पूरा बनाने की कोशिश करिए, क्योंकि आप जब पूरा बनाएंगे तो ही आपको एक कॉन्फिडेंस बनेगा कि हाँ यार आप कर सकते हैं और आप बहुत अच्छे से करेंगे। चलिए टाइम अप होने वाला है आपका, ठीक है भाई। चलो लड़ाई लड़ते हैं अच्छे से, बड़ा क्वेश्चन है, बढ़िया क्वेश्चन है भाई, और आपको इस क्वेश्चन को सॉल्व करने तो आना चाहिए। करें क्या, एक टाइम लेते हैं इसमें, चलो एक पेज उठाते हैं। अब हुआ यूं है, हुआ यूं है कि क्या बोला गया कि कुछ लोग हैं, ठीक है, जो कि मूवी देखने गए थे गोल्ड, और उसमें क्या हुआ कि इनकी स्क्रीन जो है वो नॉर्थ में, ठीक है, वो सब बढ़िया है, सीधी लाइन में बैठे हैं सभी, आठ टिकटों का लगभग पाँच सौ रुपये बिल पे करते हैं, जिसमें से इनका अलग अलग जो भी पैसा जिसने दिया होगा, ठीक है। किसी भी दो व्यक्तियों ने एक ही राशि नहीं दी, मतलब सब लोगों ने अलग अलग, मतलब पाँच सौ को आपको आठ लोगों में डिवाइड करना है, ठीक है, आठ लोगों में आपको डिवाइड करना है। प्रिंस थर्टी नाइन रुपए का भुगतान करने वाले व्यक्ति के बाएं चौथे स्थान पे, तो क्वेश्चन थोड़ा तगड़ा होने वाला, चलो इसको बनाते हैं। यहाँ पे थर्टी नाइन के बाएं चौथे स्थान पे प्रिंस होगा, तो मेरे को ऐसे कर लेता हूं मैं, थर्टी नाइन वाला जो बंदा होगा, जो भी होगा, है ना, थर्टी नाइन वाला जो बंदा होगा उसके बाएं एक, रुक जाओ एक सेकेंड, इसको बेटा ऐसे कर लेता हूं मैं, थोड़ा ऐसे करने की कोशिश करता हूं कि ऐसे एक टेबल बनाते हैं, ऐसे आठ लोग हैं ना इसमें, ठीक है, तो एक दो तीन चार पाँच छः सात और आठ। फिर से देखो, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, ठीक है, ये आठ लोगों की कहानी यहाँ पे बन चुकी है। अब एक थोड़ा सा दुविधा वाली कहानी यहाँ पे ये थी कि जो प्रिंस नामक इंसान है ना, देखो यहाँ पे यही बात बोली गई है कि प्रिंस थर्टी नाइन रुपीज जो देता है ना उसके लेफ्ट में चौथे स्थान पे, ठीक है। चलो तो थर्टी नाइन के लेफ्ट में चौथे पर प्रिंस है, मुझे नहीं पता अभी, तो इसको अलग से लिखें। थर्टी नाइन वाला जो भी बंदा होगा उसके लेफ्ट में वन टू थ्री और फोर पे कौन आएगा, प्रिंस आ जाएगा, ठीक है बेटा, प्रिंस आ जाएगा। ये देखो लेफ्ट फोर्थ में, क्लियरली समझ में आ गई बात, गुड। आगे देखो नेक्स्ट। अच्छा, जो मतलब क्या बोला गया, जो सबसे कम भुगतान की गई राशि नहीं, मतलब थर्टी नाइन से भी लोग कम दिए हैं, थर्टी नाइन से भी कम है, इस बात को याद रखना। सेवेंटी नाइन रुपीज देने वाला टोनी का पड़ोसी था। अब जो भी सेवेंटी नाइन रुपीज दे रहा है बेटा वो टोनी का पड़ोसी है, ठीक है। तो इसका मतलब सेवेंटी नाइन वाला जो बंदा है ना, जो भी बंदा है वो किसका पड़ोसी है, टोनी का। टोनी इधर भी आ सकता है, टोनी इधर भी आ सकता है। सेवेंटी नाइन वाला व्यक्ति जो है वो टोनी का क्या है बेटा इसमें, पड़ोसी, ठीक है। आगे देखो नेक्स्ट इसमें क्या था, रोहित। अच्छा यहाँ पे अमाउंट जरा लिखते चलना, थर्टी नाइन सेवेंटी नाइन है ना, चलो छोड़ के जाने दो। रोहित उस व्यक्ति के ठीक दाएं हैं जिसने विनोद द्वारा भुगतान की गई राशि का आधा दिया है। जरा सोचो क्वेश्चन को किस लेवल पे घुमाया गया कि रोहित उस बंदे के जस्ट राइट में है जिसने विनोद का आधा पैसा पे किया, ठीक है, जस्ट राइट बोला गया ना। हम्म, रोहित उस व्यक्ति के, उस व्यक्ति के जस्ट राइट में रोहित बैठा है जो बंदा है ना विनोद का आधा पैसा दिया है, विनोद बाई टू कर दिया मैंने, ठीक है ना बेटा। उसके जस्ट राइट में कौन बैठा है, रोहित बैठा है, ठीक है। लिखते चलते हैं, कुछ तो मिलेगा यहाँ पे। आगे देखो यहाँ पे, यहाँ पे आगे देखते हैं इसमें क्या था। हम्म, ठीक है, आगे देखो यहां तक क्या, हाँ ये लाइन थी, प्रिंस और कमर द्वारा भुगतान की गई राशि का योग 160 है, जहां प्रिंस द्वारा भुगतान की गई राशि 30 और 90 के बीच एक पूर्ण वर्ग है। क्या बात है। और कमर द्वारा भुगतान की गई राशि एक प्रमुख संख्या, ठीक है। यहाँ पे जरा इसको इंग्लिश में पढ़ते हैं, इंग्लिश में इस लाइन को पढ़ते हैं। यहाँ देखो ये लाइन बोली गई थी कि sum of the amount paid by Prince and Kamar was 160, ठीक है। प्रिंस और कमर द्वारा जो पैसा पे किया गया था, मैं इसको यहां लिख लूंगा भाई कि प्रिंस, यहां लिखता हूं शॉर्टकट में कि प्रिंस और कमर, इनको द्वारा जो पे किया गया अमाउंट था वो कितना था, 160 था ना, 160 था, 160 था, 160 का अमाउंट था। प्रिंस और कमर द्वारा जो राशि यहां पे पे गई बेटा वो क्या है, 160 है।
ठीक है, 160। और उस 160 की लड़ाई में ना क्या बोला गया है, where the amount paid by Prince is a perfect square. अच्छा, प्रिंस ने जो पे किया है वो एक परफेक्ट स्क्वायर है 30 से 90 के बीच में। अच्छा एक बात बताओ, 30 से 90 के बीच में अगर बात करें, सुनो जरा ध्यान से, तो 30 और 90 के बीच में देखा जाए तो एक 36 दिख रहा है मुझे, एक 49 दिख रहा है मुझे, एक 64 दिख रहा है मुझे और एक 81 दिख रहा। ठीक है, इनमें से कोई एक अमाउंट जो है वो पे किया होगा। कौन बेटा, कौन पे किया होगा? प्रिंस पे किया होगा। ठीक है, और उसके बाद बोला गया था इसमें and the amount paid by Qamar is prime number. अब जरा सोचो कि uh, कमर द्वारा जो अमाउंट पे किया गया है वो एक प्राइम नंबर है। ठीक है, क्या है वो? एक प्राइम नंबर है। तो अगर मैं 36 में 160 को माइनस करता हूं, तो 160 को अगर मैं 36 से माइनस करूं बेटा, तो आप पाओगे ये एक चार आ गया, और जैसे यहाँ पे चार आएगा तो प्राइम नंबर यहाँ पे होगा ही नहीं, किसका? कमर का। तो 36 तो ऑप्शन हटा दो यहाँ से, 36 हो नहीं सकता है ना। ध्यान से देखना मेरी बात, समझना, बहुत अच्छे समझना बेटा, अच्छा क्वेश्चन है, मजेदार क्वेश्चन है। ठीक है, आगे देखो जरा सा, अगर मान लेते हैं कि 49 अमाउंट हो जाता है प्रिंस का, तो 49 माइनस करो बेटा कितना आएगा, ये 1 आ गया, 10 में से 9 माइनस 1 करेंगे, 5 में से 4 गया 1 और 111। अब 111, 111 जो है क्या किसी की टेबल में आता है? नहीं आता है, यानी इसके चांसेस बनते हैं कि भाई जो कमर है वो 111 रुपये पे किया होगा। चलो एक कंडीशन हो गया, ठीक है, एक कंडीशन हो गया यहाँ पे। अब उसके अलावा देखो एक उम्मीद हमारी बन गई कि चलो ठीक है 49 के ऊपर मोहर लग सकती, 49 के ऊपर मोहर लग सकती। अच्छा इसमें देखो 64 की बात करें अगर, तो 64 अगर हम माइनस करते हैं बेटा, ये 6 आ गया, और जैसे ही 6 आएगा तो इसका मतलब जाहिर सी बात है कमर जो है वो प्राइम नंबर में जाएगा। तो 6 वाला, जिसके लास्ट में 6 नंबर होता है बेटा, तो 6 नंबर वाला वो प्राइम नंबर थोड़ी होगा, 6 नंबर वाला प्राइम तो होगा नहीं भाई। जो भी संख्या आएगी लास्ट में अगर 6 है, इवन नंबर है, तो डेफिनेटली वो क्या होगा, इवन नंबर में सिर्फ दो ही एक ऐसा नंबर है जो प्राइम नंबर होता है। तो यार इसके भी चांसेस खत्म हो गए। अब अगर इसके भी चांसेस खत्म हो गए बच्चों, तो इसका मतलब उम्मीद हमारी है कि 81 या फिर क्या 49। अगर मान ले 81 कर लेते हैं इसको, चल भाई 81 कर लिया, तो 10 में से एक गया 9 और ये हो जाएगा तुम्हारा कितना 15, ठीक है 79, 79 एक प्राइम नंबर है। तो इसका मतलब ये हो जाएगा कि जो प्रिंस के पास अमाउंट है ना वो या तो 49 है या फिर 81 है। चलो एक बात तो क्लियर हो गई, इनमें से कोई एक अमाउंट जो है वो प्रिंस के पास है और उससे फिर हमको निकल के आ जाएगा किसका, कमर का, या तो 11 100 या तो 79, ठीक है ना। चलो आ जाओ नेक्स्ट।
नेक्स्ट पढ़ते हैं, चीजें बस समझते चलना बेटा, ठीक है। Wahid was seated third to the right of Prince and Prince was not an immediate neighbour of Tony. Wahid जो है वो प्रिंस के बाएँ थर्ड पे, जरा सोचो प्रिंस के बाएँ एक दो और थर्ड पे वाहिद है, ठीक है। हमारे पास आठ की सीट है, तो देखो one two three four five six seven, एक सेकेंड, प्रिंस के बाएँ थर्ड पे बोला गया ना, एक दो थर्ड पे है, तो देखो गिनो one two three four five six seven eight, और यहाँ पे देखो one two three four five six seven eight, तो बस खत्म हो गया। इसका मतलब यहाँ पे जो बंदा होगा एक, यहाँ पे एक दो तीन चार पाँच है ना, तो पांचवे पे जो है वो कौन सा हो जाएगा बेटा, प्रिंस हो जाएगा ना, ठीक है ठीक है। ऐसा देखो जरा सा, आ, उसने एक बात जो बोली थी क्वेश्चन में, टोटल कितने लोग बोले हैं यहाँ पे, जरा देखो एक बार पढ़ लो यहाँ पे, एक सेकंड रुक जाओ। Prince is fourth to the left of the one who paid thirty nine, ठीक है, थर्टी नाइन की बात हो रहा है कि थर्टी नाइन के लेफ्ट में फोर्थ, एक दो तीन चार, प्रिंस यहाँ आ गया भाई थर्टी नाइन के लेफ्ट में, है ना, तो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ लोग हो गए, फोर्थ पे ये आ गया थर्टी नाइन के, ठीक है। और वाहिद के बारे में बोला गया था कि जो वाहिद भाई साहब है ना, was seated third right of Prince. अच्छा राइट ऑफ प्रिंस बोला गया था बेटा, माफी चाहूंगा, वाहिद जो है ना प्रिंस के राइट थर्ड पे, तो अगर वाहिद जो है ना प्रिंस के राइट वन टू थ्री, यहाँ पे वाहिद आ जाएंगे, वाहिद प्रिंस के राइट में कहाँ आ जाएंगे, थर्ड पे। अच्छा एक बात बताओ, प्रिंस के राइट में एक दो तीन चार जगह तो खाली होने वाली, यानी कि एक दो तीन चार, तो प्रिंस जो है वो यहां से हो सकता है, इन चारों में से कहीं पर हो सकता है, ठीक है ना। आगे देखो, <coughs> आगे देखो, सब अजम्पशन लगा लगा के चलेंगे बेटा इसमें, आगे पढ़ो यहाँ पे। लेकिन वो टोनी का पड़ोसी नहीं हो सकता, कौन बेटा, वाहिद टोनी का पड़ोसी नहीं होगा। और आगे क्या बोला गया था, Tony was seated seated at one of the extreme end and paid a sum of that was square between thirty five to seventy, ठीक है ठीक है, which was not the least amount to be paid, है ना। जरा सोचना कि टोनी जो है ना वो किसी एक एंड पे बैठा है, तो क्या ये क्वेश्चन यहां से शुरू हो सकता है? टोनी किसी एंड पे बैठा, तो एक काम कर लेते हैं इस क्वेश्चन में, टोनी को हम यहां रख लेते हैं एक केस में, एक केस में टोनी को यहां रख लेते हैं। अच्छा एक केस और इमेजिन कर लेते हैं, कहां पे बेटा, ऊपर, यहां पे एक केस और इमेजिन कर लेते हैं, यहां पे भाई दो केस से लेके चल लेते हैं इसमें ना, दो केस से लेके चलते हैं, गिनो जरा, एक दो तीन चार पाँच छः सात और आठ, और एक केस में ना टोनी भाई साहब को कर लेते हैं यहाँ पे, टोनी जो है वो एंड पे आ गए, ठीक है। अब जब टोनी यहाँ पे आ चुके हैं तो एक बात बोली गई थी इसके जस्ट पीछे वाली लाइन में कि जो ये है वाहिद है वो टोनी का पड़ोसी नहीं है, तो वाहिद यहाँ नहीं आ सकता, और अगर वाहिद यहाँ नहीं आएगा तो प्रिंस फिर यहाँ नहीं आ सकता। प्रिंस के राइट वन टू थ्री पे वाहिद होगा, वाहिद टोनी का पड़ोसी है नहीं, तो इसका मतलब प्रिंस की जो उम्मीदें हैं वो यहाँ दिख रही, प्रिंस, और उसके लेफ्ट वन टू थ्री यहाँ पे वाहिद हो सकता है, हाँ या ना बोलो, ठीक है, ये वाहिद, ऐसे हो सकता है बेटा वाहिद, अभी मुझे कंफर्म नहीं है, ठीक है, अभी मुझे कंफर्म नहीं है कि वाहिद यहीं आएगा। अच्छा एक बात बताओ, प्रिंस यहाँ भी तो आ सकता था, रुको रुको अभी डाउट है यार, अभी प्रिंस पे थोड़ा सा डाउट है मुझे, ठीक है, प्रिंस पे थोड़ा सा मुझे डाउट है क्योंकि ऐसा हो सकता है कि प्रिंस इस साइड भी आ जाए, प्रिंस इस साइड भी आ जाए, ठीक है, मतलब टोनी की जगह हमारे पास फिक्स हो गई है। चलो आगे बढ़ जाओ। और टोनी जो है वो किसका पड़ोसी बेटा, 79 वाले का, तो इसका मतलब यहाँ जो अमाउंट आएगा वो 79 आएगा। इसमें देखो यहाँ जो अमाउंट आएगा वो क्या आएगा, 79 आएगा। अब ये वाली लाइन जरा हटा देता हूँ मैं, हटा दिया मैंने, ठीक है, ठीक है, चलो आ जाओ आगे जरा पढ़ते हैं। आगे देखो यहाँ पे एक सेकेंड, 79 यहाँ मुझे दिख रहा है, 81 79, एक एक मिनट एक मिनट एक मिनट। इसका मतलब एक बात तो मुझे ऐसी लग रही है, एक बात मुझे ऐसी लग रही है कि प्रिंस भाई साहब 81 में होंगे। मैं अगर प्रिंस भाई साहब को 81 में लेके जाऊं तो फिर 79 में आ जाएंगे कौन, कमर। और 79 पे अगर कमर आ चुके हैं, 79 पे अगर कमर आ चुके हैं तो यार एक बात बताओ, टोनी के आसपास कौन बैठने वाले हैं, कमर भाई साहब। ये देखो, ये देखो कमर, ठीक है, ऐसे कर लेते हैं शॉर्टकट में, और यहां कमर हो गया क्योंकि 79 का वैल्यू तो हमको दिख रहा है इसमें, तो इसका मतलब कमर 79 हो गए और हमारे प्रिंस भाई साहब जो हैं वो कितने पर आ गए बेटा, 81 पे आ गए। तो उम्मीद ये है हमारे साथ, अभी मैं 49 को होल्ड पे रखा हूं, लेकिन ये कंडीशन सेटिस्फाई दिख रही है यहाँ पे कि कमर 79 और यहाँ पे प्रिंस हो जाएंगे कितना, 81 पे, इनका सम करने पे 160 आ रहा है, ठीक है ना। आगे देखो जरा सा, टोनी किसी एक एंड पे बैठेंगे और देखो यहाँ पे एक बार इधर देख लो, हिंदी में भी देख लो आप लोग यहाँ पे जरा सा, कि जो टोनी है ना एक अंतिम छोर पे बैठा और उसने एक 35 और 70 के बीच में एक वर्ग की राशि का भुगतान किया। 35 और 70 के बीच में, यानी 35 और 70 के बीच में किसी स्क्वायर की बात कर रहा है, भुगतान किया जो कि भुगतान की जाने वाली न्यूनतम राशि नहीं थी, तो ऐसे भी न्यूनतम राशि नहीं होगी, तो इसका मतलब बड़ी संख्या में राशि उसने पे करी। तो किससे बोला गया, कितने से बेटा, 35 और 70 के बीच में ना, 35 और 70 के बीच में, देखो 35 के बाद एक 36 आता है, 36, ठीक है, या तो उसने कितना किया होगा, 36 किया होगा टोनी ने, ठीक है, 36 किया होगा, या फिर उसने कितना किया होगा बेटा, 49 किया होगा। 49 तो किसी का नहीं है ना इसमें, 49 देखो नहीं है, डाउट में था, या फिर उसने 64 की होगी। ये ये जो तीनों राशि में से कोई एक राशि किसकी हो जाएगी बेटा, टोनी की, किसकी हो जाएगी, टोनी की राशि हो जाएगी। चलो यहाँ पे डन हो गया। अच्छा ये वाली लाइन हटाओ जरा सा, ये लाइन हटा दो, ये लाइन हो चुकी है हमारी अभी फिलहाल तो, है ना, ये अभी डाउट में चल रही है। अच्छा एक बात बताओ, अगर कमर भाई साहब टोनी के बगल में यहाँ आ गए तो फिर प्रिंस भाई साहब की चांसेस बन रहे हैं क्या इस साइड में? देखो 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 39 के जस्ट, अच्छा टोनी 39 हो नहीं सकता, टोनी जो है वो 39 होगा नहीं, तो इसका मतलब 39 यहाँ आ सकता है क्या? 39 यहाँ आ गया और वाहिद भाई साहब जो है वो यहाँ आ गए, और वाहिद अगर यहाँ आ गए तो उसके लेफ्ट में एक दो तीन पे प्रिंस हो जाएंगे, एक दो तीन पे यहाँ प्रिंस हो सकते हैं। अब आप कहोगे कि सर ऐसा भी तो हो सकता है प्रिंस टॉप पे आ जा, आ सकता है, बिल्कुल आ सकता है। चलो चेक कर लेते हैं, इसको इसमें रख के देख लेते हैं, अभी भगवान जाने, चीज़ें देखते हैं समझते हैं। और यहाँ पे यही चीज़ मैं अप्लाई करूँ तो यहाँ पे ऊपर वाले में, ऊपर वाले में देखो सेवेंट, ऊपर वाले में डाउट है, 79 कहीं भी आ सकता है। 79 अगर यहाँ करूंगा तो यहाँ पे 39 आएगा, 39 के बाद फिर यहाँ वाहिद आएगा, उसके बाद एक दो तीन, हाँ आ जाएगा भाई। देखो यहाँ पे अगर मैं कर देता हूँ 79 कमर, कमर को क्यों लिख दिया मैंने, उसके बाद यहाँ 39 किया बेटा, यहाँ पे कर दिया किसको मैंने, वाहिद को। दूसरा केस चल रहा है यहाँ पे एक दो तीन, यहाँ कौन आएगा, प्रिंस आ जाएगा। लेकिन आप फिर पाओगे कि यार 79 तो आप रख नहीं सकते क्योंकि वो तो कमर आपने यहाँ रख दिया है। तो इसका मतलब ऐसा कर सकते हैं कि 79 यहाँ से हटा दो, हटा दो इसको, 79 वाले को हटा दो, ठीक है। बाकी तो ठीक है ना भाई। देखो अजम्पशन पे खेल रहे हैं हम लोग अभी, तो अजम्पशन पे ही खेल रहे हैं यहाँ पे। चलो ठीक है, वो एक लास्ट की जगह मैंने छोड़ दिया, आप चाहो तो वहां भी कर सकते हो, किसको, 39 वाले को। फिलहाल आ जाओ इस पे जरा नेक्स्ट पे। आ, टोनी भाई साहब की जगह अभी थोड़ा सा डाउटफुल है कि टोनी भाई साहब किस में आने वाले हैं, ठीक है। तो फिलहाल मैं इसको हटा रहा हूँ अभी, फिलहाल तो ये चीज़ हटा रहा हूँ, देखते हैं आगे। देखो आ, विनोद जितना पे किए उसका आधा पे करने वाला जो है उसके जस्ट राइट में रोहित बैठेगा, तो ठीक है ना। यार एक बात बताओ, विनोद के जस्ट राइट में रोहित है, विनोद के जस्ट राइट में अगर रोहित है तो यार एक बात बताओ, यही वो तो जगह दिख रही मुझे, और कहीं होगी नहीं। विनोद यहाँ पे होगा नहीं, विनोद का आधा पिक करने वाला ये है, उसके राइट में रोहित, रोहित 39 हो नहीं सकता, 39 का डबल कितना होगा, नौ दूनी अठारह, तीन छः सात, सेवेंटी एट, छोड़ो जाने दो। अभी यहां पर इसने बात बोली थी कि जो विनोद ने जितना भी पे किया ना, उसका आधा जो पे किया है, आधा पे किया है, उसके राइट में रोहित होगा। तो रोहित की जगह यहां आ सकती है क्या, यहां आ सकती, रोहित की जगह यहां आ सकती, दो जगह रोहित की इसमें दिख रही, इसमें भी रोहित की एक जगह ये दिख रही है, एक वहां पे दिख रही, छोड़ो जाने दो। अब बस ऑलमोस्ट क्वेश्चन डन हो चुका है हमारा, ठीक है। आगे देखो यहाँ पे आ, Vinod paid a sum of 84, ठीक है। विनोद ने जो बेटा पे किया है, विनोद ने वो कितना पे किया बेटा, 84, and was third to the left of the one who paid 75। Vinod 84 में है और 35 कितने बेटा, 75 वाले के लेफ्ट में थर्ड पे, 75 के लेफ्ट थर्ड पे विनोद है। लो भाई, अब विनोद 75, विनोद अगर हमको पता चल गया कि 85 में जा रहा, ठीक है। देखो ना विनोद का सम कितना दिया गया इसमें, 84 है शायद ना, 84। विनोद भाई साहब 84 पे कर रहे हैं, तो 84 का जो आधा हो जाएगा बेटा कितना हो जाएगा, 42। तो 42 के राइट में कौन होगा, रोहित होगा। तो जरा सोचो 42 के राइट में रोहित, वाहिद 42 हो सकता है, कहीं भी कोई भी हो सकता है। अच्छा, हमें एक बात पता चल गई कि विनोद हमारा कितना है, 84 पे आएगा। तो विनोद 84 पे आ गया, और विनोद जिसके बोला गया किसके बेटा यहाँ पे, third to the left of one who paid 75। Vinod जो है वो 75 के लेफ्ट थर्ड पे, तो 75 यहाँ करें तो 1 2 3 विनोद हो नहीं सकता। अगर मान लो वाहिद 75 पे हुआ तो 1 2 3 पे विनोद हो नहीं सकता। तो फिर 75 को थोड़ा और शिफ्ट करें क्या, 75 को थोड़ा और शिफ्ट करें, 75 के लेफ्ट 1 2 3 यहाँ कौन आ सकता है, विनोद आ सकता है। और कोई जगह विनोद की है क्या, और कोई जगह यहाँ पे विनोद की दिख रही बेटा? नहीं नहीं, मेरे ख्याल से और कोई जगह नहीं दिख रही यहाँ पे। और विनोद यहाँ आ गया तो 84 पे आ गया। इसमें देखो बेटा 75 के लेफ्ट थर्ड पे विनोद आएगा, इधर करूंगा तो आ नहीं सकता, यहाँ आएगा 75 के लेफ्ट 1 2 3, यहाँ कौन आएगा, विनोद आ जाएगा। ऐसा भी हो सकता है, ऐसा भी हो सकता है, ठीक है ना। अब जैसे विनोद यहाँ पे आ गए भाई साहब, तो रोहित वाली जगह क्या डाउटफुल थी, वो क्लियर होगी क्या हमारे पास कि भाई रोहित जो है भाई साहब विनोद का जो आधा पे करता है उसके राइट में। अभी भी रोहित भाई साहब डाउट में पड़े, ठीक है। विनोद के राइट वाले में जितना विनोद का जो आधा पे करता है उसके राइट पे, विनोद का आधा मतलब 42 के राइट पे होंगे यहाँ पे, 42 के राइट में रोहित होंगे, तो 42 यहाँ आएगा नहीं, यहाँ आएगा नहीं, 42 यही जगह बच रही मेरे ख्याल से। 42 यहाँ करेंगे तो आ नहीं सकता रोहित, 42 यहाँ करेंगे रोहित आ नहीं सकता, तो मतलब एक ही जगह बच रही भाई यहाँ पे, ये 42 हो जाए और यहाँ रोहित हो जाए, उसके जस्ट राइट में रोहित। इसमें तो क्लियर हो गया। इसमें जरा देखो 42 के राइट में रोहित, 42 यहाँ आ सकता है, रोहित यहाँ आ सकता है, 42 यहाँ आ सकता है, रोहित यहाँ आ सकता है। थोड़ा सा भी डाउट है नीचे, छोड़ दो जरा सा। आ, टोनी की जगह भी क्लियर नहीं है ना इसमें, टोनी वाली जगह क्लियर नहीं है इसमें दिख रहा, ठीक है। चलो आ जाओ आगे, आ जाओ, इसमें लास्ट की कुछ लाइंस पढ़ लेते हैं। Sohan paid 39 but but was not sitting to the extreme end. Sohan 39 पे है लेकिन एंड पे नहीं है, तो सोहन 39 पे आ गया। ये देखो यहाँ सोहन आ गया, ये देखो सोहन आ गया, ये ऊपर वाला केस गलत हो गया क्योंकि यहाँ सोहन 39 पे है, रोहित थोड़ी होगा। और जैसे ही ये लाइन हुई बेटा तो हमारे पास रोहित भाई साहब यहाँ आ जाएंगे। ये देखो रोहित यहाँ आ चुके हैं और रोहित जस्ट किसके राइट में, 84 का आधा 42 वाले के जस्ट राइट में, 42 वाले के जस्ट राइट में बेटा कौन आ गया, रोहित आ चुके हैं, ठीक है। आगे देखो यहाँ पे nobody paid an amount more than 85, भाई 85 से ज़्यादा कोई पे करता ही नहीं, 85 से ज़्यादा कोई पे नहीं करता, मतलब सबसे ज़्यादा विनोद ने पे किया अभी तक फिलहाल में। अब जरा देखो क्वेश्चन के हिसाब से देखा जाए तो हमारे पास एक नाम बच रहा है इसमें, एक नाम, एक नाम, वो एक नाम कौन सा जरा चेक कर लें क्या, वो एक नाम कौन सा बेटा, वाहिद हो गया, विनोद, उमेश है बेटा, उमेश, उमेश नाम शायद बचा हुआ है इसमें, तो ये देखो उमेश हो गया, ठीक है, एक नाम जो है इसमें कौन है, उमेश है। और अगर बात करें अमाउंट की, अमाउंट की तो वाहिद और टोनी, वाहिद और टोनी का जो अमाउंट है वो क्या होगा जरा देख लो। अब सोचने वाली बात यहां पर है कि टोनी का अमाउंट या तो 36, 49 और 64 में से एक होगा। 36, 49 और 64 में से टोनी का अमाउंट एक हो जाएगा। एक काम कर लें, एक काम कर लेते हैं, तो 84, 81, 42, 75, 39, 79, जरा एक बार जोड़ दो इनको तो पाँच दो सात, सात पाँच बारह, बारह और नौ कितना होगा इक्कीस, इक्कीस और नौ कितना होगा तीस, थ्री कैरी, आठ आठ सोलह चार बीस, सत्ताईस तीस सैंतीस, सैंतीस और तीन कितना होगा चालीस। यानी कि अभी तक हमारे पास चार सौ रुपये हो गए, सौ रुपये और बांटने। और अगर सौ रुपये बांटने हुए तो इसका मतलब अगर मैं टोनी को दे देता हूँ कितना फोर्टी नाइन, सपोज टोनी को मैं फोर्टी नाइन पे कर देता हूँ, या टोनी का अमाउंट फोर्टी नाइन अगर हो जाता है फोर्टी नाइन, तो अब ज़रा सोचो कि फोर्टी नाइन अगर टोनी का अमाउंट हो गया तो फिफ्टी वन किसका होना चाहिए, वाहिद का। ठीक है, फिफ्टी वन किसका होना चाहिए, वाहिद का। और इसके बारे में कुछ बोला नहीं गया ना, एक बार चेक कर लेते हैं। वाहिद के अमाउंट के बारे में कुछ बोला गया क्या, एक बार चेक कर लो। Prince is fourth left of the one who paid thirty nine, ठीक है, but not the least. The one who paid seventy nine was neighbour of Tony, ठीक है। Rohit was immediate right of the one who paid half of the amount paid by Vinod. Sum of the amount paid by Prince and Kamara is इतना, where the amount paid by Prince is perfect square, ठीक है, ये भी सही हो गया। Wahid was seated third to right of Prince and Prince was not immediate neighbour of Tony, ठीक है। Tony was seated at one of the extreme end and paid a sum of was square between 35 to 70, which was not the least amount to be paid by, ठीक है। अच्छा, यहाँ पे Vinod paid a sum of 84 and was third to the left of the one who who paid rupees 75, ठीक है। और Sohan paid 39 but was not sitting at the extreme end, और nobody paid an amount more than 85। भाई 85 से ज़्यादा में कोई अमाउंट पे नहीं करता है। आठ टिकट यहाँ पर दी गई हैं। कोई भी दो व्यक्ति एक जैसा अमाउंट पे नहीं करता, तो इसका मतलब यहाँ थोड़ा डाउट में अभी है, यहाँ पे थोड़ा सा डाउट है। ये जो दो अमाउंट है हमारे पास, अब देखो यहाँ पे कौन कौन से अमाउंट बचते हैं। मान लेते हैं, अगर मान लो इसमें जो विनोद भाई साहब है ना, विनोद नहीं, हमको किसका किसका बचा है, टोनी का बचा है और वाहिद का बचा है ना। तो अगर मान लेते हैं टोनी भाई साहब जो है सिक्सटी फोर पे चले गए, जरा आप एक बार ध्यान से देखना, एग्जाम्पल ले लेता हूँ। अगर मान लो सिक्सटी फोर पे जाते हैं तो वाहिद कितने पे जाएंगे यार, सिक्सटी फोर में से अगर हम देखें तो छत्तीस, छत्तीस पे वाहिद आ रहे हैं, ठीक है, छत्तीस पे जो है वो कौन आ रहा है बेटा, वाहिद आ रहे हैं। अब जरा एक बात बताओ, एक तो ये केस हो गया, दूसरा उनचास और इक्यावन का हो गया, और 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 एक और देखो, अगर छत्तीस करूंगा इसको तो फिर इसको करना पड़ेगा यहाँ पे ये, ठीक है। ये आपका डायग्राम बन के तो आ गया बेटा, लेकिन थोड़ा सा भी डाउट है यहाँ पे, एक यहाँ पे डाउट है और एक यहाँ पे डाउट है। एक मिनट रुके जरा, टोनी के बारे में कुछ और बोला गया था क्या? पैंतीस और सत्तर के बीच में राशि का भुगतान किया जो कि भुगतान की जाने वाली न्यूनतम राशि नहीं थी। अगर भुगतान की जाने वाली न्यूनतम राशि नहीं थी बेटा, तो इसका मतलब एक बात तो क्लियर हो गया कि छत्तीस से छोटा नंबर तो कोई दिख नहीं रहा। अगर छत्तीस है नहीं तो इसको हटाओ, छत्तीस तो हो नहीं सकता, न्यूनतम राशि यहाँ पे छत्तीस हो जाएगी, तो छत्तीस टोनी की राशि नहीं हो सकती। अब बचा उनचास और कितना बेटा, उनचास बचा और सिक्सटी फोर बचा, ठीक है। तो अगर मैं सिक्सटी फोर इसको रखूंगा तो ये छत्तीस हो जाएगी, न्यूनतम राशि भी तो हमको दिखानी है, बिल्कुल सही हो गया, ये हमारा आंसर आ गया, सही है बेटा, ये आंसर आ गया। न्यूनतम राशि जो इसकी है ना वो छत्तीस है, न्यूनतम राशि जो है वो कितनी है बेटा, छत्तीस है, छत्तीस है। और हमारे टोनी भाई साहब जो है वो न्यूनतम राशि में नहीं है, टोनी भाई साहब जो हैं वो न्यूनतम राशि में नहीं है बेटा, तो इसका मतलब कि जो टोनी की अमाउंट है वो कितना हो जाएगा सिक्सटी फोर, तभी तो छत्तीस आएगा वाहिद का, जो कि न्यूनतम राशि इसमें, ठीक है ना। ये देखिए यहाँ पे हमारे सामने आ चुका है वैल्यू, और ये देखो थर्टी नाइन जो बोला गया है, थर्टी नाइन न्यूनतम राशि नहीं है, इसका मतलब इसके बाद भी कोई न्यूनतम राशि है, तो बचा क्या, छत्तीस ही बचा ना भाई। ये देखो क्वेश्चन सॉल्व हो गया। अब देखो क्वेश्चन पढ़ लो पहला, निम्न में से न्यूनतम राशि कितनी है और किसके द्वारा पे गई। अभी जस्ट किया, वाहिद थर्टी सिक्स, ये देखो आ गया, आया कि नहीं आया? वाहिद थर्टी, वाहिद है कि क्या नाम इसका था, उमेश है, उमेश नहीं बेटा वाहिद है, थर्टी सिक्स वाहिद, ठीक है ना, क्लियर हो गया। नेक्स्ट, अंतिम छोर पर व्यक्तियों द्वारा भुगतान की गई राशि का डिफरेंस क्या है। देखो जरा, अंतिम छोर पे जो बंदे बैठे हैं यानी सिक्सटी फोर और एटी फोर, तो एटी फोर सिक्सटी फोर का गैप कितने का हो गया बेटा, आपका हो गया ट्वेंटी का। इनका जो डिफरेंस आएगा वो कितने का आएगा बेटा, बीस का आ जाएगा। ये लो सॉल्व हो गया, ठीक है। नेक्स्ट आगे देखो, टोनी द्वारा निम्नलिखित में से कितना भुगतान किया गया। टोनी जो है आपको याद होगा, टोनी जो भाई साहब थे वो कहाँ थे, लास्ट में सिक्सटी फोर वाले पे आ गए थे ना, ये देखो टोनी सिक्सटी फोर पे आ गए थे, तो इसका आंसर क्या आएगा सिक्सटी फोर। अच्छा क्वेश्चन था, ठीक है। यहाँ पे देखो सिक्सटी फोर कहाँ गया, ये रहा, टोनी ने सिक्सटी फोर पे किया था। नेक्स्ट आप देखिए निम्नलिखित पांच में से चार एक जैसे हैं और कोई एक अलग है। जरा देखो टोनी, प्रिंस, सोहन, रोहित और कमर, तो मेरे ख्याल से टोनी एंड पे दिख रहा, टोनी जो है वो एंड पे दिख रहा है, शायद यही रीजन हो सकता है, ठीक है ना। टोनी जो है वो एंड पे दिख रहा है, एक बार चेक कर लो। हाँ, एक पे टोनी है, एक पे विनोद है, और ऑप्शन में बेटा विनोद नहीं दिखाई दे रहा है, देखो ध्यान से, ऑप्शन में विनोद नहीं दिखाई दे रहा, ठीक है, तो आंसर आएगा इसका टोनी। नेक्स्ट सोहन थर्टी नाइन, प्रिंस, इसमें से कौन सा इक्वेशन गलत है, कौन सा इक्वेशन गलत है? सोहन थर्टी नाइन, प्रिंस एटी वन, जरा देख लो इसमें, आपको याद होगा इसमें कुछ, कैसे याद होगा बेटा? सोहन का जो अमाउंट था, सोहन का, सोहन का जो अमाउंट है बेटा वो कितना है, थर्टी नाइन है। प्रिंस का एटी वन आ गया था हमारा, सही है। वाहिद छब्बीस, नहीं बेटा छब्बीस तो अमाउंट ही किसी का नहीं, ठीक है, छब्बीस तो अमाउंट ही किसी का नहीं है ना, क्यों? क्योंकि सबसे लीस्ट अमाउंट कितना है, थर्टी सिक्स, तो क्लियर हो गया। समझ में आई बात क्वेश्चन कैसे करना था। तो ये हमारा देखो आंसर आ चुका है। अब यहाँ पर देख सकते हैं आप, यहाँ पे कुछ और है क्या क्वेश्चन? हाँ, ये क्वेश्चन चेंज हो गया। अब यहाँ पर क्वेश्चन चेंज हो गया तो एक और क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है, जरा ध्यान से देखिए, एक और बेहतरीन सा क्वेश्चन है और ये क्वेश्चन जो आपको मैं दे रहा हूँ ये होमवर्क क्वेश्चन के अंदर आएगा आपका। अब होमवर्क क्वेश्चन के अंदर आएगा तो इसका मतलब ये हो जाएगा कि आपको ये करके दिखाना पड़ेगा और ये अच्छा क्वेश्चन है, इसीलिए शायद होमवर्क दे रहा हूँ कि घर पे बैठ के आराम से करना है इसको। जरा देखो, आप इसको अच्छे से इसका स्क्रीनशॉट ले लो, अच्छे से इसका स्क्रीनशॉट ले लो, ठीक है। चलो मेरे ख्याल से आपने स्क्रीनशॉट ले लिया होगा बच्चों। अब आ जाते हैं किस पे, नेक्स्ट पे। ये देखो जरा सा, ये देख लो, इसका हिंदी में स्क्रीनशॉट ले लो अच्छे से भाई साहब, हिंदी में बेहतरीन अंदाज में इसका स्क्रीनशॉट ले लो आप लोग, ठीक है, बेहतरीन अंदाज में ले लो स्क्रीनशॉट, ठीक है, डन। अब इसके क्वेश्चंस क्या पूछे गए जरा वो देख लो भाई साहब। ये देखो पहला क्वेश्चन, पहला क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है, कौन सी के बाएं तीसरे स्थान पे बैठा हुआ है। स्क्रीनशॉट लेते जाओ खटाखट खटाखट, आंसर कमेंट करना मुझे, आप जब भी इस सेशन को देखोगे है ना, आंसर कमेंट करना, मैं वेट करूंगा आपके आंसर्स का, क्या आपसे बन पाता है क्वेश्चन। और अगर आपको लगता है कि नहीं बनना तो उसका सोल्यूशन देखना होगा तो भाई मेरे नेक्स्ट सेशन जो होगा उसमें आपको मैं जरूर लास्ट में बताऊंगा सोल्यूशन, तो ये आप जरूर देखिएगा। नेक्स्ट देख लीजिए यहाँ पे वाई के पास कितनी चॉकलेट्स हैं भाई, ध्यान से देखो, बढ़िया क्वेश्चन है, ब्लड रिलेशन के साथ चॉकलेट है और वहां पे लोगों को अरेंज करना है भाई, देखो ध्यान से। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 19 पे आ जाओ, ये देखो ध्यान से, वाई के पापा कौन है यार, वाई के पिताजी कौन है, खटाक से चेक करो उसको। नेक्स्ट, सी और डब्ल्यू के जो चॉकलेट्स हैं उनका सम कितना होगा, सी और डब्ल्यू के बाद जो टोटल चॉकलेट्स हैं उसका सम कितना होगा, ये आपका क्वेश्चन दिया गया है, ठीक है ना। तो I wish आपको मजा आया होगा। और ये देखिए हमारा जो क्वेश्चन कल का था, मतलब जो मैंने आपको दिया था उस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा, चेक करो जरा सा, मैं इसको बताने जा रहा हूँ, ध्यान से देखो इस क्वेश्चन को एक बार, आपको याद आ जाएगा थोड़ा सा कि भाई दस लोग हैं, सर्कल टेबल के चारों तरफ हैं, कुछ लोग अंदर देख रहे हैं, कुछ लोग बाहर देख रहे हैं, कुछ लोग कहाँ देख रहे हैं, ऑपोजिट डायरेक्शन में है, मतलब सेंटर आउट की बात यहाँ पे दी गई, जरा ध्यान से देखो इसको, ठीक है भाई। मुझे ऐसा लग रहा है कि मैंने ये क्वेश्चन कराया हुआ है, आपको एक बार जाके देखा है, लेकिन मैं फिर से इसको करा दे रहा हूँ, ठीक है, फिर से बता दे रहा हूँ ताकि और, और अच्छे से क्लियर हो जाए। इस सेशन के जो पहले वाला सेशन था वहां पे मैंने इस क्वेश्चन को कराया हुआ है, आप जाके देख सकते हैं, लेकिन मैं आपको फिर से इसको करके दिखा दे रहा हूँ कि अगर आपको कहीं दिक्कत फिर से हो तो आप इसको एक बार समझ लो, ठीक है ना। चलो देखो जल्दी से, दस लोग हैं जो कि एक सर्कुलर टेबल के चारों तरफ बैठे हुए हैं, तो मैं क्या करूंगा, आपको डायरेक्टली इस क्वेश्चन को सॉल्व कराऊंगा। इसके आंसर्स मैं आपको नहीं बताऊंगा क्योंकि मुझे पता है कि ये क्वेश्चन मैंने कराया हुआ है, तो आप उसको जाके पार्ट थ्री में लास्ट में देख सकते हैं, लेकिन मैं इसका सोल्यूशन करना दिखा रहा हूं आपको कि इसको करते कैसे हैं। क्वेश्चंस आप इसका देख लीजिएगा, वहां से आराम से बन जाएगा, ठीक है ना। ये देखिए मैं आपके सामने क्वेश्चन कराऊं उसके पहले मैं एक पेज ले लेता हूं यहाँ पे बेटा जल्दी से। ये देखो, अब देखिए क्वेश्चन क्या था कि दस लोग हैं एक सर्कल टेबल के चारों तरफ बैठे हैं, तो कैसे बनाएंगे इसका, दो डायग्राम ले लें इसमें जल्दी से। ये देखिए, ये दो डायग्राम से क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा, आठ दो दस, ठीक है, सेम एज आठ दो दस, ठीक है। दो केस से लेके चले थे पिछली बार भी, यहाँ भी दो केस से ही जाएंगे भाई साहब, है ना, यहाँ भी दो केस से जाएंगे। चलो आ जाओ नेक्स्ट पे, फर्स्ट लाइन से शुरू करें बेटा। यहाँ पे ये सब छोड़ो, यहाँ से शुरू करते हैं क्वेश्चन को कि एक्स डब्ल्यू के राइट में सेकंड पोजीशन पे, एक्स डब्ल्यू के राइट में सेकंड पोजीशन पे, तो एक काम करेंगे डब्ल्यू को एक डायग्राम में बिठाते हैं ऊपर, ठीक है बेटा, डब्ल्यू को एक डायग्राम में बिठाते हैं कहाँ पे, ऊपर, ठीक है, और बाहर दिखाते हैं, इसमें डब्ल्यू आएगा नीचे, अंदर दिखाते हैं। तो डब्ल्यू के राइट सेकंड पे एक्स आएगा, तो बेटा इसमें एक्स यहाँ आ जाएगा और इसमें एक्स यहाँ आ जाएगा। डब्ल्यू के एकदम बिल्कुल ऐसे मैंने वहां पे सिखाया था आपको, ठीक है। डब्ल्यू के राइट सेकंड पे एक्स बैठा है। क्यू और पी ऑपोजिट है, क्यू पी के विपरीत है और उसी दिशा में देख रहा है, मतलब क्यू और पी जो है वो कैसे बैठा है, ऑपोजिट है। देखो ध्यान से, इसको मैं लिखता हूं कि क्यू और पी जो है वो आमने सामने बैठे हैं और फेसिंग सेम है। सेम कर दिया मतलब कि दोनों की फेसिंग सेम है, ये आमने सामने बैठे हैं, ठीक है। नेक्स्ट पकड़ते हैं, इसमें क्या था, आ, जो T है facing opposite to the centre and neighbour of R। बेटा T जो है ना, T बाहर देख रहा, T जो है वो बाहर देख रहा, ठीक है, T जो है वो कहाँ देख रहा, बाहर, और किसका पड़ोसी है भाई, R का पड़ोसी, ठीक है, ये ध्यान समझना, T बाहर देख रहा और किसका पड़ोसी है, R का। आगे देखें इसमें both the immediate neighbour of U are facing opposite to the centre. भाई साहब इसने बोला कि यू के पड़ोसी जो हैं वो बाहर की तरफ देख रहे हैं, तो यू के जो दोनों पड़ोसी हैं वो कहाँ देख रहे हैं भाई साहब, बाहर। यू जहां भी होगा बाहर, अभी मुझे नहीं पता, छोड़ो चलते जाओ आगे, नेक्स्ट पढ़ते हैं, कुछ तो मिलेगा इसमें। क्वेश्चन को तब तक बनाओ जब तक आपको क्लियर ना हो। आगे बढ़ते हैं, क्यू जो है वो सेकंड लेफ्ट है किसके, वाई के। बेटा जो क्यू है ना वो वाई के लेफ्ट सेकंड पे, वाई के लेफ्ट सेकंड पे कौन आएगा, क्यू आ जाएगा, क्यू वाई के लेफ्ट सेकंड पे। S is third left of W, S is third left of W, तो W के लेफ्ट थर्ड पे S होगा, तो W तो हमको दिख रहा भाई, एक दो तीन यहाँ पे S आ जाएगा इसमें, और एक दो तीन यहाँ पे कौन आ जाएगा, S आ जाएगा, ठीक है, एस डब्ल्यू के लेफ्ट थर्ड पे आ जाएगा। नेक्स्ट आगे देखो, V is not facing same direction as U and W, मतलब एक बात समझ लो कि U और W जो है वो फेसिंग सेम है और उसके जस्ट ऑपोजिट में कौन आएगा, V आ जाएगा। नॉट इक्वल मतलब कि V उसके ऑपोजिट में आ जाएगा, ठीक है। आगे देखो यहाँ पे क्या था, आ, ठीक है बेटा, कहाँ गई वो लाइन, ठीक है, X और W facing same direction and X और W का जो फेस है बेटा सेम है, इसका मतलब X इसमें बाहर देख रहा और इसमें X भाई साहब जो है वो कहाँ देख रहे हैं, अंदर की तरफ देख रहे हैं, ठीक है। नेक्स्ट उसके बाद देखो क्या था इसमें, none of them immediate neighbour of T। अच्छा X और W के बगल में T नहीं आएगा, तो देखो T कहाँ नहीं आएगा, X और W के बगल में T नहीं आएगा, ठीक है। तो यहाँ पे T नहीं आ सकता, यहाँ T नहीं आ सकता, T यहाँ भी नहीं आ सकता, तो T की यहाँ पे देखो एक जगह, दो जगह, तीन जगह, चार जगह दिख रही, ठीक है। चलो आगे बढ़ जाते हैं इसमें, आगे बढ़ जाते हैं, इसमें क्या था, आ, The one who sitting opposite to R is facing opposite to the centre, मतलब आर का जो ऑपोजिट है वो बाहर देख रहा है। आर के जस्ट सामने जो बैठा है जो भी बंदा, वो कहाँ देख रहा है बेटा? बाहर देख रहा है। जो भी बंदा बैठा है वो कहाँ देख रहा है? बाहर देख रहा है। सिर्फ सॉल्यूशन समझना अच्छे से। आगे देखो इसमें क्या था, the immediate neighbour of V are facing same direction. बेटा वी के जो पड़ोसी हैं वो सेम डायरेक्शन में देख रहे हैं, ठीक है ना। तो वी के जो पड़ोसी हैं वो कहाँ देख रहे हैं बेटा? सेम डायरेक्शन में देख रहे हैं। आपको अगर याद हो तो मैंने क्वेश्चन को बहुत अच्छे से समझाया था, यहाँ पे भी वही करेंगे, ठीक है ना। जो T is sitting third left of V, T जो है वो वी के लेफ्ट थर्ड पे है। अभी टी का मुझे नहीं पता, वी के लेफ्ट वन टू और थ्री पे कौन आएगा? टी। अच्छा बस एक बार टी आ जाए तो काफी कहानी बन जाएगी यहाँ पे, ठीक है ना। आगे देखो, है ना, आगे देखो, टी और एस जो है वो पड़ोसी नहीं है, ये लो क्वेश्चन यहीं से बन जाएगा। तो टी कहाँ कहाँ नहीं आ सकता बेटा? यहाँ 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 नहीं आ सकता, एस का पड़ोसी टी यहाँ भी नहीं आ सकता। तो भाई साहब टी की दो जगह बच रही, और अगर टी की जो दो जगह बच रही है ना, तो उस टी की दो जगह मैं आपको बता दूं, मैं टी की जो दो जगह बच रही है उस टी में टी को ऐसा रखो कि वी के लेफ्ट थर्ड पे आ जाए। तो अगर मैं टी को यहाँ करूँ तो वी कहाँ रख सकते हैं? <clears throat> यहाँ रखेंगे नहीं, एक दो तीन, वी यहाँ रखेंगे तो एक दो तीन यहाँ पे हो सकता है, ठीक है। यहाँ पे वी को रखेंगे तो तीन हो सकता है। अच्छा मान लो अगर टी को यहाँ रखूँ, यहाँ रखूँ तो वी यहाँ हो सकता है। तो यानी टी और वी का भी थोड़ा सा डाउट चल रहा है इसमें, ठीक है ना। आगे जरा बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं जरा कुछ और देखा जाए कि एस और आर जो हैं वो कहाँ देख रहे हैं? ऑपोजिट टू द सेंटर, मतलब एस जो है वो कहाँ देख रहा है? बाहर, और आर भी कहाँ देखेगा बेटा? बाहर देखेगा। तो क्वेश्चन हमारा यहाँ पे हो गया फिनिश, ठीक है। अब जब क्वेश्चन हमारा फिनिश हो चुका है तो इस क्वेश्चन को रखने के लिए कोशिश की जाए कि कहाँ से क्वेश्चन को शुरू करूँ जिससे हमारी चीजें बन जाए। एक्स और कौन बेटा? आर के बारे में बोला गया था ना, एक्स और आर कहाँ देख रहे हैं? बाहर। जरा सोचो कि मैं कहाँ ऐसा रखूं कि क्वेश्चन हमारा सॉल्व हो जाए। टी की बात की गई यहाँ पे, है ना, और बोला गया था कि क्यू और पी आमने सामने होने वाले, ठीक है भाई। और टी के जस्ट राइट में कौन होगा? आर हो जाएगा। टी के जस्ट, टी कहाँ देख रहा है बेटा? बाहर देखेगा, टी आउटसाइड द सेंटर देख रहा है, और टी के जस्ट राइट में कौन होने वाला है? आर। तो टी अगर मैं बाहर दिखा दूं ऐसे, राइट में नहीं पड़ोसी में शायद आर बोला गया है, आर को, है ना। तो ऐसा मैं कर दूं कि आर यहां हो नहीं सकता। आर क्यों यहां नहीं हो सकता भाई? एस के बगल में। इसका कारण यहां पे था, इसका कारण ये था कि चलो भैया कुछ नहीं है इसमें, रुको रुको रुको, ऐसा मत करो, परेशान ना हो। मैं काम करता हूँ, इतना आर और को लेकर परेशान नहीं होता हूँ, मैं सीधे टी और वी को पहले रखता हूँ। देखो वी के भाई साहब बात जो बोली गई है ना कि वी के लेफ्ट में थर्ड पे कौन आएगा? टी आ जाएगा, ठीक है। और वी के लेफ्ट थर्ड में टी आने के बाद बोला गया कि वी के पड़ोसी एक दिशा में देख रहे हैं, तो यहाँ पे उम्मीद ऐसी लगाई जा रही है कि वी यहाँ अगर करूँ मैं और वी को बाहर दिखा दूँ, वी को बाहर दिखा दूँ और उसके लेफ्ट में वन टू थ्री पे टी यहाँ आ सकता है। भाई एस का, एक्स का और डब्ल्यू का पड़ोसी टी नहीं होगा, लेकिन ऐसी भी उम्मीद लगाई जा रही है यहाँ पर टी के साथ, टी के साथ यहाँ पर एक उम्मीद ऐसी भी हम उम्मीद लगा रहे हैं। यहाँ पे क्या उम्मीद लगा रहे हैं बेटा? देखो ध्यान से, कि टी भाई साहब जो है यहाँ ना हो के यहाँ हो जाए, ऐसा भी तो हो सकता है ना कि टी भाई साहब यहाँ हो जाए। और अगर टी भाई साहब यहाँ हो गए और बाहर देख रहे हैं, ऐसा अगर करूँ मैं तो वी कहाँ आ सकता है, यहाँ आ सकता है। तो देखा जाए कि वी की और टी की कंडीशन थोड़ा भी डिबेटेबल लग रही है। चलो एक काम करते हैं, अभी इसको ज़रा छोड़ो, इसमें हटाओ हटाओ इसको हटा दो। आ, अच्छा एक बात बताओ, और कौन सी लाइन ऐसी है जिसको हम उठा के बना सकते हैं यहाँ पे, और कौन सी लाइन है? अच्छा एक बात बताओ, वी भाई साहब जो है वो आपको पता चल गया है कि यू और डब्ल्यू जो है इसमें कहाँ देख रहे हैं बाहर, तो वी कहाँ देखने वाले हैं अंदर। और अगर वी को अंदर देखूंगा, देखो टी की जो कंडीशन लेके चला था, वी अगर यहाँ रखता हूँ मैं तो वी अगर अंदर देखेगा तो उसका लेफ्ट ऊपर हो जाएगा, तो एक दो तीन पे टी यहाँ आएगा और टी देखो डब्ल्यू का पड़ोसी नहीं हो सकता। तो यार यहीं पर एक हमको हिंट मिल गई है कि जो वी है ना वो इस डायग्राम में डब्ल्यू के ऑपोजिट देख रहा, तो वी यहाँ नहीं आ सकता। तो इसका मतलब एक बात तो तय है कि वी देखेगा अंदर, तो इसका मतलब वी यहीं आ जाएगा, और वी अगर अंदर देखेगा तो उसके लेफ्ट वन टू और थ्री पे टी भाई साहब यहाँ आ जाएंगे जो कि बाहर देख रहे हैं। क्लियर हो गई बात, समझ में आ गई। और वी को तुम कहीं रखोगे टी नहीं आ सकता। देखो वी को यहाँ रखोगे तो लेफ्ट एक दो तीन, वी को यहाँ रखोगे तो एक दो तीन, यहाँ टी आ नहीं सकता है इसका पड़ोसी, तो वी और टी की जगह से कहानी बन जाएगी। सेम एज यहाँ देखो, इसमें अगर डब्ल्यू अंदर देख रहा है तो वी बाहर देखेगा, और हमको पता है कि देखो टी यहाँ नहीं आ सकता, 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 टी की दो ही जगह बची है। और उस दो जगह में भाई साहब जो टी है ना वो वी के कहाँ बैठेंगे, लेफ्ट थर्ड पे, लेफ्ट थर्ड पे बैठेंगे। और वी जो है वो कहाँ देखेगा, इसमें बाहर देखेगा। तो इसका मतलब वी को मैं कहाँ रखूँ, कहाँ रखूँ, कहाँ रखूँ। देखो वी को अगर मैं यहाँ रखता हूँ, सपोज यहाँ रखता हूँ, बाहर दिखाता हूँ, तो इसके लेफ्ट वन टू थ्री यहाँ टी आता दिखाई दे रहा है, और कोई जगह है ही नहीं इसमें। देखो जरा वी के लिए और कोई जगह है क्या, इसमें रखूंगा तो उसके बाद देखो लेफ्ट थर्ड एक दो तीन नहीं आ सकता, यहाँ से आएगा नहीं, यहाँ से आएगा नहीं, यहाँ रखूंगा तो वन टू थ्री पे टी आ नहीं सकता क्योंकि एस का पड़ोसी हो जाएगा। तो बिल्कुल पिक्चर क्लियर है, और टी भाई साहब तो बाहर देखने वाले हैं, ठीक है। अब जरा ध्यान से देखो, ये वाली लाइन हमने बना दी इसमें, ये लो हटा दो, ठीक है। अब एक बात अच्छी बोली गई कि आर जो है ना भाई साहब, उनके सामने वाले बंदा जो है कहाँ देख रहा है, बाहर। तो देखो आर टी का पड़ोसी है तो आर यहाँ भी आ सकता है, आर यहाँ भी आ सकता है। आर की ये दो पॉसिबल कंडीशंस दिख रही, और आर का पड़ोसी कहाँ देख रहा है, बाहर। इसमें तो बाहर देख रहा है, इसमें ये वाला जो होगा, हो सकता है अगर आर यहाँ हो तो ये बाहर देख रहा है, ऐसा हो सकता है बेटा, है ना। इसमें देखो जरा टी का पड़ोसी ये वाला बंदा, देखो यहाँ पे बाहर, देखो यहाँ पे तो आर आने से रहा क्योंकि आर के सामने वाला अंदर देखेगा नहीं, तो इसमें आर यहीं आ जाएगा, और यहाँ पे जो बंदा है वो कहाँ देखेगा, बाहर, उसमें क्लियर हो जाएगा। टी का पड़ोसी आर वहां होगा जिसके सामने वाला बंदा बाहर देखेगा, ये वाला बंदा बाहर नहीं देख सकता क्योंकि डब्ल्यू इसमें अंदर है। तो एक काम करो यार, इसको जल्दी जल्दी हटाते चलो ना, ये सब हटाते चलो। आर के सामने वाला बंदा हो गया। अच्छा वी के जो बगल में बैठे हैं वो एक ही दिशा में देख रहे हैं, सेम डायरेक्शन में, तो वी का एक बंदा बाहर दूसरा बाहर, ठीक है। इसमें देखो वी का एक बंदा अंदर दूसरा भी अंदर, ये भी सही लग रही बात यहाँ पे, तो ये हटा दो, इसको भी हटाते चलो भाई अच्छे से। अच्छा क्यू के ठीक सामने पी को बिठाना है यार, क्यू के ठीक सामने पी यहाँ आ नहीं सकता, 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 तो बची कौन सी जगह? तो इसका मतलब आर की जो जगह है ना यहाँ नहीं होगी बेटा, तो क्यू और पी की जगह यहाँ हो जाएगी।
और आर भाई साहब यहाँ है जिनके सामने वाला व्यक्ति जो है वो बाहर देख रहा है, ठीक है। तो क्यू और पी की जगह यहाँ फिक्स हो चुकी है, देखो ध्यान रखना आगे से। आगे देखो इसमें, इस वाले में देखो क्यू और पी यहाँ आ नहीं सकते, क्यू और पी यहाँ आ नहीं सकते, यहाँ पे आ नहीं सकते, यहाँ पे आ नहीं सकते, यहाँ पे आ नहीं सकते। ये केस ही गलत हो गया, ये केस बिल्कुल गलत हो गया क्योंकि क्यू और पी के लिए जगह बची ही नहीं बेटा। आमने सामने की दो जगह मुझे चाहिए खाली, तो हटाओ डायग्राम खत्म करो। और वाई के बाएं दूसरे स्थान पे क्यू है, तो यहाँ पे कहीं वाई हो नहीं सकता, तो Q यहाँ आएगा नहीं, इसका मतलब यहाँ पे P आएगा और यहाँ पे कौन आएगा, Q। और Y के बाएं दूसरे स्थान पे, तो नो डाउट Y को यहाँ रखना पड़ेगा, और Y को मैं बाहर दिखाऊंगा तभी तो, बाहर कह रहा हूँ मैं, अंदर दिखाऊंगा तभी तो Y के बाएं दूसरे स्थान पे Q आएगा। ये देखो हमारा बन चुका है यहाँ पे। अच्छा, Q और P का फेस जो है वो सेम है, चलो ठीक है आगे देखते हैं। U के पड़ोसी बाहर देख रहे हैं भाई साहब, U के जो पड़ोसी हैं वो बाहर देख रहे हैं। अब देखो इस डायग्राम में U की यही जगह दिख रही और U के एक पड़ोसी बाहर दिख रहा तो दूसरा भी बाहर देखेगा, और जैसे ही Q बाहर देखा तो P ने भी अपनी जगह कंफर्म कर ली कि मैं बाहर देख रहा हूँ, और U जो है वो W की तरह देख रहा, तो मतलब U भी देख रहा है कहाँ पे, बाहर। और अब जरा ये देख लें इसमें आगे देखें, Y के लेफ्ट में Q हो चुका है, Q के सामने P हो चुका है। R का फेसिंग यहाँ पे नहीं दिया गया क्या अभी? R का फेसिंग शायद दिया गया था यार, R का जो फेसिंग है वो शायद दिया गया था इसमें, बाकी क्योंकि सब आ चुके यहाँ पे, बाकी सब आ चुके हैं। आर का फेसिंग क्यों मैंने नहीं दिखा, एक बार चेक कर लेते हैं आर की फेसिंग के बारे में जरा देख लेते हैं, कुछ है क्या ऐसा। T is facing opposite to centre and neighbour of R. T जो है वो ऑपोजिट ऑफ सेंटर है लेकिन आर का पड़ोसी है, ठीक है। यहाँ पे देखा both immediate neighbour of U are facing opposite to the centre. आगे बोला गया था इसमें कि Q is sitting second left of Y, S is sitting third left of W, और V is not facing same direction as U and W। X और W जो है वो फेसिंग सेम डायरेक्शन में है। None of them are the immediate neighbour of T। अच्छा ठीक है, the one who is sitting opposite to R is facing opposite to the centre, the immediate neighbour of V are facing same direction. V के पड़ोसी जो हैं वो सेम डायरेक्शन में देखना है, आर का पड़ोसी वी तो नहीं है ना, हाँ नहीं है भाई। आगे देखो, आ, जो T है वो sitting third to the left of V, ये भी ठीक था। T और S जो है वो not immediate neighbour of T और S पड़ोसी नहीं है, और S और R जो है not facing opposite to the centre, मतलब S और R अंदर देख रहे हैं। तो लो भाई R भाई साहब भी अंदर देखेंगे। ये क्वेश्चन आपका सॉल्व हो गया। ये क्वेश्चन मैंने बताया हुआ तो मुझे याद आ रहा। अच्छा इस क्वेश्चन में हिंट कहां से मिल रही भाई साहब, T से और V से। कहां गया V? T और वी से क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा क्योंकि भाई वी जो है वो W के ऑपोजिट पे देख रहा, तो वी जहां से हमको पता चला कि वो अंदर देखेगा, पूरी पिक्चर सॉल्व हो जाएगी और क्वेश्चन आपका सॉल्व हो जाएगा। ये देखो सोल्यूशन है, आप इसको जल्दी से देख लो। और इसके बाद जितने क्वेश्चन पूछे गए हैं I wish आप उनके आंसर सही दोगे। आर के ठीक बाएं कौन बैठा है, ठीक है। इसके अलावा ये देखिए आपके आंसर्स यहाँ पे इसके निकल के आ जाएंगे। ये सब मैंने बताया हुआ था, मुझे क्वेश्चन ये आप पूरा अच्छे से याद आ रहा, ये सब मैंने बताया हुआ था, देख लें आप ध्यान से। ये सारे के सारे क्वेश्चन का आंसर आपको मैंने बताया हुआ था, तो बिल्कुल आप एक बार सोल्यूशन को चेक कर लीजिएगा, मिला लीजिएगा और देखिएगा जो समझ में ना आए फिर से एक बार जरूर देखिएगा, ठीक है ना। चलिए तो उम्मीद करता हूँ Seating Arrangement समझ में आ गया, चारों पार्ट क्लियर हो गए। एक होमवर्क जो दिया हूँ बहुत क्लासिक क्वेश्चन है, उसको पजल में डिस्कस करेंगे। पजल वाला पार्ट वन जरूर देखिएगा, उसके लास्ट में आपको मिलने वाला है क्या, वो शानदार सा सेशन, ठीक है ना। तो चलो मिलते हैं अगली क्लास में एक और धमाकेदार सेशन के साथ। तब तक अपना ख्याल रखिए, पढ़ाई अच्छे से करिए और सबसे इंपॉर्टेंट बात कि जितना अच्छे तरीके से अपने आप को मोटिवेट करेंगे ना, उतना अच्छे तरीके से आप आगे जाएंगे। समझ में आई बात? Thank you so much. और याद रखिएगा कि हमारा जो सेशन है ये हमारी ऑफिशियल वेबसाइट से भी आप देख सकते हैं। ये ऑफिशियल वेबसाइट क्या है, मैग्नेट ब्रेन्स पे आप जाएंगे, गूगल पे लिखेंगे, लिंक आएगा, क्लिक करेंगे, ऐसा डैशबोर्ड आएगा। फर्स्ट जो आपको दिखेगा बैंक इंश्योरेंस, उस पर क्लिक कर देना, जल्दी से जाना और देखोगे आप क्या देखोगे, आप देखोगे कि बैंक इंश्योरेंस के अंदर सारे वीडियोस हमारे आपको मिल जाएंगे। जाइए उनको देखिए और एक्सप्लोर करके अच्छे तरीके से एग्जाम क्लियर कीजिए। मिलते हैं अगली क्लास में एक और धमाकेदार सेशन के साथ, और होमवर्क जरूर करिएगा। थैंक यू एंड जय हिंद।